Hello everyone, hello guys, how are you? क्या हालचाल, कैसे हो आप सब? मेरा नाम AFreenAzmat है और आप सबका इस चैनल पे बहुत बहुत वेलकम है। आज की क्लास आप सबके लिए मैं economics की थ्योरी क्लास लेकर आई हूँ। economics का आज मैं थ्योरी पार्ट कंप्लीट करवाऊंगी और ये जो chapter है ना गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट chapter है आपके कोई भी एग्जाम उठा लो, किसी भी एग्जाम में अगर economics आती है, ये chapter micro economics का बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आपके हर एक एग्जाम के लिए यूजफुल होने वाला है। एज वेल एज ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो है वो इसी टॉपिक में कंफ्यूज होते हैं, ये टॉपिक समझ नहीं पाते, प्लस इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। तो मैंने सोचा कि आज आप सबके लिए मैं इस टॉपिक में आपकी हेल्प करती हूँ और आप सबको ये टॉपिक जो है एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाने की कोशिश करती हूँ। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले please hit the like button, please like ज़रूर करना वीडियो को और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल नोटिफिकेशन आइकन ज़रूर क्लिक करना ताकि जब भी यहाँ पर कोई भी क्लास हो तो आप सबको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी क्लास को। क्लास शुरू करने से पहले मैं एक और चीज़ आप सबको बता देती हूँ about the Embibe app. Embibe app is totally free of cost for all of you. ये ऐप में आपको बेहतरीन फीचर्स मिलेंगे, हज़ारों प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे, आपके एग्ज़ाम के लिए अलग से डेडिकेटेड सेशन मिलेगा। तो अगर अभी तक आपने इस ऐप का एक्सपीरियंस नहीं किया है तो गाइस जल्द से जल्द आप इस ऐप के डाउनलोड कर सकते हो और इस ऐप का एक्सपीरियंस कर सकते हो। ठीक है, डन यहाँ तक? ओके, चलिए हमारे थ्योरी सेशन कुछ किस तरीके से स्टार्ट होगा पहले मैं आपको उस चीज़ का आइडिया दे देती हूँ। मैंने आप सबकी नॉलेज को टेस्ट करने के लिए पहले तीन क्वेश्चंस रखे हैं इसी थ्योरी से रिलेटेड। यानी पहले मैं आपको तीन क्वेश्चन फायर करूंगी या मैं आपको पहले तीन क्वेश्चंस दूंगी और उस क्वेश्चन के बेसिस पर मैं ये देख पाऊंगी कि आप में से कितने स्टूडेंट्स में क्या नॉलेज है इस टॉपिक को लेकर। यानी ये demand एंड सप्लाई का जो टॉपिक है, इस टॉपिक को लेकर आपकी कितनी नॉलेज है वो मैं उस तीन क्वेश्चन से जज कर लूँगी। फिर उसके बाद मैं उसी हिसाब से आपको आज का थ्योरी सेशन पढ़ाऊंगी। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखो, बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आता है।
A demand curve will not shift. Question simple पूछा गया है, एक मांग वक्र में परिवर्तन कब नहीं होता है? चार ऑप्शन है, जब इनकम बदलती है, व्हेन ओनली इनकम चेंजेस, जब सिर्फ कीमतें सब्स्टिट्यूट गुड्स की बदलती हैं, जब एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर में चेंजेस होता है, या फिर जब उसी कमोडिटी के प्राइस में चेंज होता है। ये चार ऑप्शन हैं। आपको ये ब्लैंक स्पेस दिया है, यहाँ पर आपको ऑप्शन को फिट करना है। तो ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैं बता रही हूँ, अगर आज का थ्योरी सेशन आपने कंप्लीट अच्छे से पढ़ लिया ना, ये क्वेश्चन आपके ऐसे बाएं हाथ का खेल है, तुरंत तुरंत आप क्वेश्चन यहाँ पर निकाल सकते हो। फिलहाल ये क्वेश्चन आपको टफ लग रहा होगा। तो एक Demand Curve कब शिफ्ट नहीं होता है, बहुत टेक्निकल पार्ट है, याद रखना। एक Demand Curve तब शिफ्ट नहीं होता जब कीमतें बदलती हैं। अब तुम लोग के दिमाग यहीं पर तुरंत सोच रहा होगा, मैम हमने तो सुना था कि यहाँ पर चेंजेस होते हैं। नहीं, एक Demand Curve शिफ्ट नहीं होगा अगर उसके प्राइसेस बदलते हैं, उसी कमोडिटी के प्राइसेस बदलते हैं तो वो शिफ्ट नहीं होगा। लेकिन इनकम बदलती है, सब्स्टिट्यूट गुड्स के प्राइसेस बदलते हैं, या एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर बदलती है, इन तीनों में से कुछ भी बदलेगा, A B and C, then demand curve will shift. Demand curve इस कंडीशन में शिफ्ट नहीं होता है। यानी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? डी। सबमिट करके देखते हैं, बिल्कुल सही है। अब इसका एक्सप्लेनेशन इसी क्लास में मैं आपको दूंगी। ये ध्यान से क्वेश्चंस देख लो, ये क्वेश्चंस अभी देख लोगे ना तुम्हें इतना मजा आएगा, अभी क्लास पढ़ोगे ना उसके बाद जब तुम री अटेम्प्ट करोगे ना इस क्वेश्चन को, तुम्हें बहुत अच्छा लगने वाला है, ठीक है। दूसरा, Demand शब्द का economics में मतलब क्या है, अर्थशास्त्र में मांग शब्द का मतलब क्या है? And there are four option, aggregate demand, market demand, individual demand और demand backed by purchasing power. हाँ जी, सॉरी, एक Demand जो टर्म है economics में, Demand शब्द का आखिरकार मतलब क्या होगा? तो भाई अगर मैं बात करती हूँ Demand, मुझे Demand कैसे इवैल्यूएट होगी economics की? मैंने सोच लिया मैं बुर्ज खलीफा खरीदने वाली हूँ, अब मैंने सोच तो लिया कि मुझे बुर्ज खलीफा खरीदना है, तो क्या बुर्ज खलीफा की Demand हो गई? मतलब अगर सोचो यहाँ पर इंडिया में सारे लोग खरीद ले, सोच रहे कि हमें बुर्ज खलीफा खरीदना है, तो क्या हम कह सकते हैं कि economics में बुर्ज खलीफा के खरीदने की Demand बहुत ज़्यादा हो रही है क्योंकि इतने लोगों ने सोच लिया कि हमें बुर्ज खलीफा खरीदना है? नहीं, बुर्ज खलीफा खरीदना है ये आपने अपनी ख्वाहिश जताई क्या मेरी ख्वाहिश है, ख्वाहिश तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ, मेरी ख्वाहिश है मुझे बुर्ज खलीफा खरीदना है, वेल एंड गुड, बट इससे बुर्ज खलीफा की Demand नहीं बढ़ी। Demand तब आएगी जब क्या होगा, परचेसिंग पावर साथ में होगा, यानी खरीदने की शक्ति हो, मेरे जेब में उतना पैसा होगा तभी खरीद सकती हूँ। और इसीलिए Demand जब परचेसिंग पावर यानी क्रय शक्ति के द्वारा बैक्ड होना, समर्थित होना, तभी वो मांग कहलाता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है D. Okay, next match the bubble है आपके लिए। Ceteris paribus law of demand में क्या होता है? What is ceteris paribus? Law of demand में स्पेशली जो ये शब्द होगा ना सिट्रस पेरिबस, इसका अर्थ क्या होता है? तो सिट्रस पेरिबस अगेन आप सबको कमेंट सेक्शन में बताना है, और अगर नहीं भी आता है तो कोई इशू नहीं है। देखो सिट्रस पेरिबस क्या कहता है, सिट्रस पेरिबस में हम इनकम को भी कांस्टेंट मानते हैं, सिट्रस पेरिबस में हम क्लाइमेट चेंज को भी कांस्टेंट मानते हैं, और सिट्रस पेरिबस में हम टेस्ट एंड प्रेफरेंस को भी कांस्टेंट मानते हैं। Law of demand में सिट्रस पेरिबस कहता है प्राइस के अलावा जितनी चीज़ें मांग में असर डाल रही है वो सब कांस्टेंट रहेगा, और इसीलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है, इसमें तीन बबल्स मैच हुए हैं। ठीक है, ओके। अब ये तीन क्वेश्चन थे, इन तीन क्वेश्चन से मैंने एक आइडिया देने की कोशिश करी कि इस सेशन में आपको क्या सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, और वो बेसिक है मांग, यानी Demand शब्द का मतलब आखिरकार क्या है, व्हाट इज Demand. अभी मैंने आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया, मुझे बुर्ज खलीफा खरीदना है, तो क्या ये मांग हो गई? मेरे सामने फॉर एग्जांपल चार बंदे बैठे हैं, चारों ने कहा मुझे भी बुर्ज खलीफा खरीदना है, तो हम कह देंगे economics में बुर्ज खलीफा की Demand तेजी से बढ़ रही है। नो, Demand एक ऐसी चीज है, कोई भी चीज की Demand सिर्फ तभी पैदा होगी जब परचेजिंग पावर आपके साथ हो। तो यहाँ पर देखो डेफिनेशन क्या लिखी गई है। Definition is demand simply means a consumer desire to buy goods and services without any hesitation and pay the price for it. यानी मांग का सीधा अर्थ क्या है? मांग का सीधा अर्थ है कि हमें किसी वस्तु को खरीदने जाना है, मेरी डिजायर है किसी चीज को खरीदने की, बिना किसी हेसिटेशन के, बिना किसी पाबंदियों के, बिना किसी इनकम रिस्ट्रेंट के, बिना किसी झिझक के अगर मैं वो चीज़ खरीद लूँ, यानी मैं उसकी Demand कर रही हूँ। फॉर एग्जाम्पल, मुझे ये घड़ी खरीदनी है, मैंने सोचा मुझे ये खरीदनी, घड़ी खरीदनी है, फर्स्ट आई डिज़ायर मुझे घड़ी खरीदनी है। देन मैं शॉप में गई और मैंने ये, यानी मेरे अंदर इतनी क्षमता थी, मेरी इतनी इनकम थी कि मैं इस घड़ी को खरीद सकूं, तो यानी मैंने इस घड़ी की क्या पैदा करी है, Demand पैदा करी है। The very basic thing is, demand सिर्फ डिज़ायर नहीं होता, demand desire plus purchasing power. Purchasing power यानी desire plus without any hesitation, अगर आप इस चीज़ को सपोर्ट कर पा रहे हो, या फिर आप कह सकते हो कि अगर आप इस चीज़ को ले पा रहे हो, या फिर आप इस चीज़ को खरीद पा रहे हो, आपके अंदर ये क्षमता है कि आप ये चीज़ खरीद सकते हो, that is known as demand. इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम मांग कहते हैं। नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करते हैं, सिंपल वर्ड्स में Demand जो है क्या है? नंबर ऑफ गुड्स, वो नंबर ऑफ गुड्स हैं जो कि कंज्यूमर जो है वो कोई भी सेवरल प्राइस में बाय करने की क्षमता रखता है। ठीक है, क्या मतलब? यानी वही मैं आपको बार बार दोहरानी हूँ, सिर्फ मांग डिजायर नहीं होती है, सिर्फ इच्छा नहीं होती है। It is what? It is desire. Obviously पहले तो तुम डिजायर ही करोगे ना, लेकिन एबिलिटी टू पे होना चाहिए, उसकी खरीदने की क्षमता, तुम्हारे जेब में उतनी ताकत, या फिर इसे आप क्रय शक्ति या परचेसिंग पावर कह सकते हो, वो होगी तो आप मांग कर रहे हो। मैंने कहा मुझे बुर्ज खलीफा खरीदना है, this is not demand, this is only desire.
मैंने कहा मुझे ये वॉच खरीदनी है, this is demand. Why? Because ये वॉच खरीदनी है और मैं एबिलिटी रखती हूँ इस वॉच की परचेसिंग। इतना समझ में आ गया? बहुत सिंपल शब्द में मांग का मतलब मैंने आपको यहाँ समझाया। तो अब इससे वो वाला पॉइंट आपको क्लियर हो गया कि economics में demand शब्द का मतलब क्या होता है। ठीक है, चलो आगे बढ़। ये बेसिक सी चीज़ से मैंने स्टार्ट करी थी। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं demand function. What is demand function? मांग फंक्शन आखिरकार क्या होता है? सिंपल, कभी ना सीधे सीधे आपसे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। Demand function shows the relationship between, demand function किसके और किसके बीच में संबंध बताता है, ठीक है। तो relation between the consumer optimal choice of the quantity of a good and its price is called as a demand function. यानी एक वस्तु का कीमत, यानी एक वस्तु की प्राइस और उसी प्रोडक्ट की क्वांटिटी ऑफ द गुड, या फिर आप कह सकते हो quantity demand. The relationship between price and quantity demand, यानी कीमत और मांग के बीच का जो संबंध है। कीमत दस रुपए है, मैं खरीद रही हूँ पचास गुड, तो क्या दस रुपए में पचास गुड खरीदना, कीमत में उसकी क्वांटिटी demand कितनी है, that is known as what, इसे हम कहते हैं demand फंक्शन, इसे हम मांग फलन के नाम से जानते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर अगर तुम देखोगे तो demand फंक्शन जो है वो क्या है, demand फंक्शन को आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं Q is equals to D bracket में P। See this, Q is equals to D bracket में P। अब Q क्या है? Q is what? Q is quantity demanded, यानी एक प्रोडक्ट की क्वांटिटी डिमांडेड क्या है। एक प्रोडक्ट की क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो वो है जो उसके प्राइस पर डिपेंड करेगी, यानी प्राइस में हम कितनी चीज़ खरीद सकते हैं। Quantity demanded is equals to, quantity is equals to demand of that product into price, किस कीमत में हम खरीद रहे हैं। This is known as what? This is known as demand function. इसे हम मांग फंक्शन या मांग फलन कहेंगे। ठीक है, अब यहाँ से चलो मैं कमेंट सेक्शन में देखना चाहती हूँ तुम सबके आंसर। यहाँ से अगर क्वेश्चन सीधा सीधा आपसे पेज में पूछा जाए।
Demand फंक्शन को हम फॉर्मूले में रिप्रेजेंट कैसे करेंगे? क्या आंसर दोगे? Demand फंक्शन को हम फॉर्मूले में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? तो Demand फंक्शन का फॉर्मूला क्या है? Demand फंक्शन का फॉर्मूला हो जाएगा quantity of a good, Q is equals to demand of that product into the purchasing या प्राइस एट विच हम वो खरीदने जा रहे हैं। तो Demand फंक्शन हमेशा प्राइस और उस प्रोडक्ट की क्वांटिटी Demand के बीच में संबंध बताता है, हमेशा इस चीज़ को याद रखिएगा। रन, यहाँ तक समझ में आया? हमने अभी तक सिर्फ दो चीज़ पढ़ी, Demand क्या है जो कि स्पेशली मैंने बताया डिज़ायर प्लस परचेजिंग पावर, दूसरा व्हाट इज Demand फंक्शन। तो Demand फंक्शन हमेशा उस प्रोडक्ट की कीमतें और उसके परचेजिंग या फिर उसकी क्वांटिटी Demand के बीच का जो रिलेशन है that is known as demand function. तो गाइस यहाँ तक आप सबको उम्मीद करती हूँ एकदम क्लियर होगा, क्रिस्टल क्लियर। इन दोनों से अगर कभी भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप कर सकते हो। डन, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या बात करते हैं law of demand के बारे में, very important thing. Law of demand आखिरकार क्या होता है? अब law of demand को समझाने के लिए मैं आपको चलो एक चीज़ बताती हूँ, कहानी समझाती हूँ। फॉर एग्जाम्पल मान लो ये प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट ठीक है, कोई भी ये पेन है, ठीक है, पेन ही है, तो ये पेन का जो Demand है वो डिपेंड करता है प्राइस पर, प्राइस के अलावा भी इनकम पर भी डिपेंड करता है, है ना। लेकिन अगर हम बात करते हैं इस पेन की, तो अगर इस पेन की सिर्फ कीमतों को पकड़ के चलते हैं, बाकी चीज़ों को भी साइड रखते हैं, अगर इस पेन की कीमत बदलेगी और मान लो मैं इस पेन की सेलर हूँ, मैं इस पेन की बेचने वाली और तुम सारे स्टूडेंट इस पेन के खरीदने वाले हैं, है ना, तो अगर इस पेन की कीमत बदलेगी, चेंज होगी, बढ़ेगी या गिरेगी, कुछ भी मान लो, तो इसका असर मेरे ऊपर पड़ेगा, सेलर के ऊपर, हाँ या ना? अगर ये पेन है और इसकी कीमत चेंज हो रही है, बदल रही है, तो इस पेन के चेंज होने का या कीमत बदलने का असर बच्चे तुम्हारे ऊपर और मेरे ऊपर, हम दोनों के ऊपर पड़ेगा। मैं सेलर हूँ, ऑब्वियसली मेरे ऊपर फर्क पड़ेगा।
तुम बायर हो, इसकी कीमत चेंज होगी, ऑब्वियसली तुम्हारे ऊपर भी असर पड़ेगा। तो there are two different scenario guys. एक प्रोडक्ट का प्राइस चेंज होता है तो इसका असर सेलर यानी मेरे ऊपर भी पड़ेगा और इसका असर बायर यानी खरीदार पर भी पड़ेगा। तो यहाँ पर याद रखना, प्राइस का असर सप्लायर पर या सेलर पर किस तरीके से पड़ेगा, ये पार्ट होता है लॉ ऑफ सप्लाई का, जो अभी हम यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहे। प्राइस चेंज होने का असर बायर पर किस तरीके से पड़ता है, ये हमें किस पे बताया जाता है? Law of demand में। यानी सबसे पहला पॉइंट law of demand का क्या सीखा? Law of demand हमेशा बायर्स यानी उपभोक्ता या फिर खरीदार के नजरिए से होता है, ठीक है। यानी कीमतों का असर, कीमतों का, प्राइस का असर खरीदार यानी बायर्स पर किस तरीके से पड़ रहा है, that is known as law of demand. First the very basic point. दूसरा, Law of demand किसका असर किसमें बताता है? Law of demand हमेशा याद रखिएगा, प्राइस चेंज होने का असर क्वांटिटी demand पर किस तरीके से पड़ रहा है, इसे हम law of demand कहते हैं। यानी demand का असर प्राइस पर एक अलग बात है, प्राइस का असर demand पर एक अलग बात है। यानी कीमतें अगर चेंज हो रही हैं तो उससे एक प्रोडक्ट की demand पर किस तरीके से फर्क पड़ेगा, इसे हम क्या कहेंगे? इससे हम Law of Demand कहेंगे। अब आते हैं मेन पॉइंट पर, जो यहाँ पर तुम देख सकते हो इस पे। Law of demand मेन क्या चीज हमें बताता है कि अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ेगा, अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ेगा तो उसकी demand, क्वांटिटी demand क्या हो जाएगी? The very basic thing law of demand कहता है there is always an inverse relationship between price and quantity demanded.
कीमत और मांग के बीच में हमेशा उल्टा संबंध होता है। कैसे? अगर किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ेगा तो उसकी मांग क्या हो जाएगी? कम। और अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस कम होगा तो उसकी मांग क्या हो जाएगी? तो उसकी मांग बढ़ जाएगी। अरे ये पेनी है, हम क्या कहते हैं अक्सर, अगर ये सस्ता दोगे हम ज़्यादा ले लेंगे, महंगा दोगे कम देंगे। अक्सर हम बाज़ार में मान लो प्याज खरीदने जाते हैं, भैया कहता है पच्चीस रुपये किलो प्याज है मैडम, पच्चीस किलो रुपए प्याज ले लो। मैं उससे क्या कहती हूँ, कहती हूँ देखो भैया ठीक ठीक लगा लो, बीस रुपए का दोगे दो किलो ले लेंगे, पच्चीस का दोगे तो एक ही किलो लेंगे। ऐसा कहते हैं कि नहीं कहते? अरे सब कहते हैं, अपनी मम्मी को देखना शॉपिंग करते हुए ऐसे ही कहते हैं हम लोग। क्या कहते हैं? नहीं भैया पच्चीस का दे रहे हो, बीस रुपए का दोगे तो दो किलो लेंगे, यानी घटाओ प्राइस, प्राइस तुम घटाओगे हम demand ज़्यादा करेंगे, और अगर प्राइस बढ़ाओगे तो हम कम लेंगे। That is known as law of demand. इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम law of demand कहेंगे। ओके, यहाँ तक फोर्थ पॉइंट। अच्छा, क्या सिर्फ कीमतों का असर मांग में पड़ता है? अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, ये तो चलो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, लेकिन अगर मैं कहूँ क्या सिर्फ, क्या सिर्फ कीमतों का असर मांग में पड़ता है, कीमतों के अलावा कोई और चीज़ पर मांग का असर नहीं होता? मैंने कहा प्राइस बढ़ जाएगा demand घट जाएगी, तुमने कहा हाँ जी मैम, लेकिन मैं कह रही हूँ प्राइस के अलावा भी तो हम और कुछ देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं कह दूँ, मान लो कोई चीज़ की कीमत चाहे कितनी गिर जाए, मुझे वो चीज़ पसंद ही नहीं है, मैं क्यों खरीदूँ, कोई ज़बरदस्ती थोड़ी ना है। यानी टेस्ट का असर, टेस्ट एंड प्रेफरेंस असर देती है कि नहीं? कोई चीज़ हमें पसंद आ रही है, महंगी भी होगी तो ले लेंगे, तुम जितनी सस्ती कर लो मुझे वो चीज़ पसंद ही नहीं, मैं नहीं लूँगी। टेस्ट एंड प्रेफरेंस demand में असर डालती है, यस और नो? बिल्कुल। फॉर एग्जाम्पल इनकम, हमारे जेब में कितना पैसा है, अरे बहुत ही असर डालती है क्वांटिटी demand में, डालती है कि नहीं डालती है? यस और नो? भाई कोई चीज़ मुझे कितनी ही पसंद आ रही है, फॉर एग्जाम्पल जगुआर गाड़ी है, अरे मुझे बड़ा पसंद है, मान लो डेढ़ करोड़ की गाड़ी है, शोरूम में ऑफ लग गया, जगुआर की गाड़ी आज जो खरीदेगा वो डेढ़ करोड़ की जगह मैं एक करोड़ तीस लाख बेच दूंगी, मतलब बीस लाख का डिस्काउंट दे दिया। अरे कीमत घटा दी, लेकिन मेरे जेब में उसको खरीदने का पैसा ही नहीं है तो मैं थोड़ी ना जाऊंगी। इसीलिए इनकम का असर, टेस्ट एंड प्रेफरेंस हो गया, इनकम, मौसम, बिल्कुल सही कहा, मौसम। सर्दियों में कोल्ड ड्रिंक की demand कम हो जाती है और वही कोल्ड ड्रिंक की demand गर्मियों में बढ़ जाती है। प्राइस सेम है, टेस्ट सेम है, ब्रांड सेम है, एवरीथिंग, बट मौसम चेंज होने का असर demand में आ गया। इनकम है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस है, फैशन, हम लड़कियों से पूछो किसी चीज़ का फैशन इन demand ज़्यादा है, फैशन आउट हो गया, demand कम हो गई। यानी there are various other factors जो हमारे demand में असर डालते हैं। तो मैम उन सब फैक्टर्स का हमने क्या किया? तो बेटा उन सब फैक्टर्स को हम मान के चलेंगे कांस्टेंट। एक बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट है, उसे हम कहेंगे सिट्रस पेरिबस। उसे सॉरी उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे सिट्रस पेरिबस। ये कॉन्सेप्ट होता है law of demand. What is this ceteris paribus means? ये जो चौथा पॉइंट मैं law of demand का समझा रही थी ना, कि प्राइस के अलावा there are various other factor जो हमारे demand में असर डालता है, जैसे कि टेस्ट एंड प्रेफरेंस, ये हमारी demand पे बहुत असर डालेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल इनकम आय, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं फैशन, ठीक है, जैसे कि क्लाइमेट। तो इन सब चीज़ों को क्या किया, इन सब चीज़ों को law of demand कहती है। फिलहाल आप मान के चलो कांस्टेंट, यानी सब चीज़ आपके फेवर में है, आपकी इनकम भी है, आपको पसंद भी है, फैशन भी है, सब कुछ सही है। ये सब कुछ ठीक होने के बाद अगर प्राइस बढ़ता है तो demand क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और इसे हम कहेंगे ceteris paribus. What is ceteris paribus? Ceteris paribus का मतलब है being other things, being other things remain constant, यानी प्राइस के अलावा क्वांटिटी demand में जिस चीज का भी असर पड़ रहा है, आपको उन सब चीजों को क्या मान के चलना है, कांस्टेंट, यानी रुका हुआ, यानी स्थिर मान के चलना है। और इस चीज को हम क्या कहेंगे, सिट्रस पेरिबस के नाम से जानेंगे। तो law of demand का पहला पॉइंट क्या था? हाँ जी बच्चे, रिपीट करो जल्दी से। <clears throat> Law of demand की अगर हम बात कर रहे थे तो law of demand का फर्स्ट पॉइंट क्या था? ये किसके नजरिए से बात करी जाती है? हाँ जी, बायर, खरीदार के नजरिए से, है ना। दूसरा, किसका असर किस पे बताता है? प्राइस का असर क्वांटिटी demand पर। तीसरा, प्राइस का असर क्वांटिटी demand पर किस तरीके से पड़ता है? तो there is always an inverse relationship between price and quantity demanded, जो कि क्या बताता है? जो कि law of demand बताता है। यानी अगर प्राइस बढ़ेगा तो demand कम हो जाएगी और अगर प्राइस कम होगा तो demand बढ़ जाएगी। Fourth, being other thing remain constant, यानी प्राइस के अलावा बाकी चीज़ों को हमें कांस्टेंट मानना है और उसे हम क्या कहेंगे? सिट्रस पेरिबस के नाम से जानते हैं। चार पॉइंट हो गया। उसके बाद पांचवा पॉइंट, law of demand को देने का काम किसने किया? Law of demand को देने का काम किया एल्फ्रेड मार्शल, ठीक है, ओके। तो ये पांच पॉइंट्स आपके law of demand के हैं। उम्मीद करती हूँ ये पांच पॉइंट्स आपको समझ में आ गए होंगे। वही यहाँ पर लिखा है, the inverse relationship between the consumer's demand and the price is known as law of demand. Alfred Marshall ने ये कॉन्सेप्ट्स को डेवलप किया। यही चीज़ यहाँ दिखाई गई है। If price goes up then quantity goes down, if price goes down then quantity goes up, ठीक है, okay. Last point of law of demand, ceteris paribus मतलब being other thing remain constant. अब the last point is demand curve. हमेशा याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाता है। Demand curve is always downward sloping. Demand curve हमेशा कैसा होता है? डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, लेफ्ट टू राइट, हमेशा याद रखना। और कैसे होता है ये हम यहाँ पर बना हुआ देखेंगे और चेक करेंगे। तो Demand Curve क्या है? Demand curve quantity of demand और उसकी कीमतों के बीच का संबंध है। यहाँ पर हमेशा याद रखिएगा ये है Demand Curve, ठीक है। अब इसमें हमेशा याद रखिएगा ये है आपके लिए कौन सा एक्सिस? वाई एक्सिस, और ये है आपके लिए एक्स एक्सिस। हमेशा याद रखिएगा कि जो इंडिपेंडेंट फैक्टर होता है, जो क्या होता है बच्चे, जो इंडिपेंडेंट फैक्टर होता है वो हमेशा वाई एक्सिस पर शो होता है। तो इंडिपेंडेंट फैक्टर यहाँ पर कौन सा है? प्राइस।
क्यों? कीमत का असर demand में पड़ रहा है, यानी पहले कीमत चेंज हो रही है तो कीमत तो इंडिपेंडेंट है, उसका असर demand में हो रहा है, तो demand इज डिपेंडेंट, तो हमेशा क्वांटिटी कहाँ पर होगा, क्वांटिटी एक्स एक्सिस पर शो होगा, ठीक है। अब भाई प्राइस है, क्वांटिटी demand है, ओके। मान लो प्राइस लिख दिया सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ। एक प्रोडक्ट सौ रुपए का बिक रहा है, मान लो चार हजार उसकी demand है। सौ का प्रोडक्ट दो सौ में हुआ, मान लो demand जो है वो घट के साढ़े तीन हजार हो गई। दो सौ का प्रोडक्ट तीन सौ का हो गया, मान लो demand घट के दो हजार, और तीन सौ का प्रोडक्ट चार सौ में हो गया तो demand घट के कितनी हो गई, मान लो पाँच सौ यूनिट की हो गई। अब इससे हमने Demand Curve पर बनाया है। मान लो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट में हमारा सौ रुपये, हम यहाँ पर थे और demand थी मान लो चार हजार की। पहला पॉइंट हमारा यहाँ था, ठीक है। देखना ये कैसे बना है। हमारा प्राइस बढ़कर हुआ दो सौ, demand हमारी घट गई, प्राइस बढ़ा तो demand घटी, यानी बी पॉइंट यहाँ पर हो गया, हो गया। फिर हमारा प्राइस बढ़कर हो गया तीन सौ रुपये, तो demand घट गई, demand घट के हो गई मान लो कितनी, दो हजार रुपये, मान लो ये दो हजार, ठीक है। फाइनली जब चार सौ में पहुंच गया तो इस प्रोडक्ट की demand और घट के कितनी हो गई, पाँच, ठीक है। ए बी सी और डी, ये चारों पॉइंट्स को देखो हम जोड़ रहे हैं, तो इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम क्या कहेंगे, Demand Curve. और याद रखिएगा जो कि हमेशा क्या है, हमेशा एक डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा, हमेशा क्या होगा, डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा। अब यहाँ पर तुम लोग ये भी कंफ्यूज हो जाते हो कि मैम ठीक है, अगर आप इधर से देख रहे हो लेफ्ट से, तो ये डाउनवर्ड स्लोपिंग है, बिल्कुल है, लेकिन मान लो मैं यहाँ पर खड़े हो जाऊँ मैम और मैं इधर से देखूं तो ये तो अपवर्ड स्लोपिंग है ना, तो आप डाउनवर्ड क्यों कह रहे हो, क्यों लेफ्ट से कह रहे हो, राइट से क्यों नहीं कह रहे? तो बच्चे इसका भी लॉजिक ये है, आपने ज़ीरो कहाँ से स्टार्ट किया है, लेफ्ट से। जब तुम लेफ्ट से राइट जा रहे हो तो रीडिंग भी तो लेफ्ट से राइट करोगे, और जब रीडिंग लेफ्ट से राइट करोगे तो हमेशा क्या होगा, डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा, हाँ या ना?
तो याद रखिएगा, अब ये ना कह देना मैम हम ऐसे बना दे तो ऐसे नहीं बन सकता, क्योंकि ये चार क्वाड्रेंट्स आपने पढ़े होंगे। हम हमेशा फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही ग्राफ बनाते हैं, ठीक है, ओके। तो law of demand के पांच पॉइंट्स हैं, मेरे साथ रिपीट करो सारे स्टूडेंट। पहला point, law of demand Alfred Marshall के द्वारा दिया गया। Law of demand हमेशा बायर्स के नजरिए से होता है। Law of demand हमेशा प्राइस का असर क्वांटिटी demand पे बताता है। चौथा, law of demand हमेशा इनवर्स रिलेशन बताता है प्राइस और क्वांटिटी demand में। और पांचवा, law of demand का कर्व हमेशा डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है लेफ्ट से राइट की तरफ। Okay, there is one point left, ceteris paribus, यानी प्राइस के अलावा जितने अदर फैक्टर्स हैं जो कि demand में असर डाल रहे हैं, इन सबको हमें क्या मानना है, कांस्टेंट, यानी रुका हुआ, जिसे हम कहते हैं ceteris paribus. Done. Hello everyone, good afternoon. क्या हाल चाल, कैसे हो आप सब? A very very happy new year to all of you. आप सबका आज की क्लास में बहुत बहुत welcome है। मेरा नाम है AFrEEN AZMAT और आज मैं आप सबको पढ़ाने वाली हूँ economics, और economics का एक बहुत ही ज़्यादा important topic, that is movement and shiftings in demand curve. अक्सर यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि Demand Curve किस कंडीशन में मूव कर रहा है या किस कंडीशन में Demand Curve शिफ्ट कर रहा है। अगर मूव कर रहा है तो अपवर्ड जा रहा है या डाउनवर्ड जा रहा है, अगर शिफ्ट कर रहा है तो राइटवर्ड जा रहा है या फिर लेफ्टवर्ड जा रहा है। तो हम स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को, और आज की क्लास में हम ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी मैं आपको करवाऊंगी। हेलो मरोदिया जी, क्या हाल है, कैसे हो आप सब, कैसा गया आपका नया साल? चलिए वीडियो को लाइक एंड शेयर करना स्टार्ट करो ताकि हमसे यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ सके, ये मुझे कहने की ज़रूरत ना पड़े। आप जितना वीडियो को लाइक और शेयर करोगे उतने हमसे यहाँ पर स्टूडेंट्स जो है वो जुड़ेंगे। चलिए बिना देरी के आज की क्लास को हम स्टार्ट करेंगे और आज की क्लास के हम टॉपिक्स देख लेते हैं क्या-क्या होने वाले हैं। तो आज की क्लास में हम ये कुछ टॉपिक्स कवर करेंगे जिसमें होगा law of demand. देखो law of demand ऑलरेडी मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, इसलिए हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे।
लेकिन कुछ रिवाइज, थोड़ा सा रिवीजन करवा दूंगी ताकि जब Demand Curve की बात हो तो आपको बेसिक चीजें पता हो, ठीक है। Okay Aditi, good afternoon. Next हम इसी के आगे सबसे इंपॉर्टेंट थिंग बात करेंगे, extension and contraction of demand curve, जिसे हम कहते हैं movements in demand curve. Next हम बात करेंगे शिफ्टिंग्स इन Demand Curve, यानी Demand Curve में हम कैसे शिफ्टिंग करते हैं, ठीक है। तो तैयार हैं आज की क्लास के लिए? भाई वीडियो को लाइक और शेयर करना स्टार्ट कर दो जल्दी से, ताकि हमसे यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो है वो जुड़ सके। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे with the very basic law of demand. यहां मैंने कुछ भी नहीं लिख रखा because law of demand already मैं आपको पढ़ा चुकी हूं, law of demand ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूं। तो पॉइंट्स बस मैं आपको रिवाइज करवाती हूं। इन केस अभी तक आपने law of demand नहीं पढ़ा है तो इसी चैनल पे वीडियो पड़ी हुई है theory of consumer behaviour, law of demand की, एक बार डिटेल से उसे देख लेना, समझ में आ जाएगा। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज, what is law of demand या law of demand देने का काम किसने किया? तो सबसे पहले आपको ये नाम याद रखना है, Alfred Marshall. It is only the revision जो मैं आपको लास्ट क्लास का करवा रही हूं। Law of demand Alfred Marshall ने हमें बताया है या एक्सप्लेन करने का काम किया है। दूसरा important thing is law of demand हमेशा बायर्स यानी खरीदार के नजरिए से बात करी जाती है। खरीदने वालों पर कैसा इंपैक्ट हो रहा है, क्या इंपैक्ट हो रहा है, that is known as law of demand, ठीक है। तो बायर का नजरिया क्या है, एक खरीदार का नजरिया क्या है, that is law of demand. Third, law of demand हमेशा प्राइस का असर क्वांटिटी Demand में बताता है, ठीक है। प्राइस का असर यानी कोई भी एक वस्तु है, फॉर एग्जाम्पल यही है, ये एक पेन है, अगर भाई इसका प्राइस चेंज होगा, इसकी कीमत बदलेगी, तो इसका असर जो है वो बायर और सेलर दोनों पर पड़ेगा। भाई इसका प्राइस चेंज हुआ तो खरीदार भी असर दिखाता है और जो सेलर है उस पर भी असर पड़ता है। तो सेलर के नजरिए से जितनी भी बात होती है वो लॉ ऑफ सप्लाई में जाती है, बायर के नजरिए से जितनी भी बात है वो सब law of demand में आती है। तो law of demand बायर का नजरिया है, प्राइस का असर, कीमत का असर जो है वो quantity demand. Aditi, this is demand, ठीक है, तो क्वांटिटी demand पर किस तरीके से पड़ेगा, that is known as law of demand. अब मेन पॉइंट क्या है? मेन पॉइंट है कि there is always an inverse relationship between price and demand, यानी कीमत बढ़ेगी तो मांग कम होगी और कीमत कम हो जाएगी तो मांग क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। यानी अगर हम सारे फैक्टर्स कांस्टेंट रखते हैं, with all the other factors remain constant, यानी हमारी इनकम नहीं चेंज हो रही है, मेरी टेस्ट प्रेफरेंस नहीं चेंज हो रहा है, फैशन नहीं चेंज हो रहा है, मौसम नहीं बदल रहा है, सब कुछ अपनी जगह स्थिर है, वहीं पर है। ये सब कुछ अपनी जगह होने के बाद, यानी सिट्रस पेरिबस अप्लाई करने के बाद, being other factors remain constant, यानी सब कुछ वैसा ही है जैसे पहले था, उसमें से कुछ भी नहीं चेंज हुआ, इनकम नहीं चेंज हुई, फैशन नहीं चेंज हुआ, कुछ नहीं चेंज हुआ। इन सबको कांस्टेंट रखने के बाद अगर सिर्फ किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ेगा तो ऑब्वियसली उसकी demand क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और अगर सिर्फ किसी प्रोडक्ट का प्राइस घटेगा तो ऑब्वियसली उसकी demand क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और इसीलिए law of demand क्या कहता है कि there is always an inverse relationship between price and demand. कीमत और मांग के बीच में हमेशा उल्टा संबंध होता है। कीमत बढ़ने पर मांग कम होगी और कीमत कम होने पर मांग बढ़ जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट, अब important thing is law of demand का कर्व कैसा होता है। याद रखिएगा, law of demand का कर्व हमेशा डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, लेफ्ट से राइट की तरफ। भाई क्यों? क्योंकि there is always an inverse relationship. भाई अगर यहाँ पर हम छोटा सा मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ, ऑलरेडी डिटेल में पढ़ा चुकी हूँ, डिटेल वीडियो ऑलरेडी पड़ी हुई है, इनकेस ये बहुत ज्यादा डिटेल में आपको पढ़ना है तो वहां जाके पढ़ो। मैं सिर्फ आपको यहाँ पर रिवाइज करवा रही हूँ ताकि आगे के टॉपिक से आप कनेक्ट कर सको। भाई ये है क्वांटिटी demand और ये है प्राइस। प्राइस ज्यादा है, मांग कम है। प्राइस कम हुई, मांग बढ़ गई। प्राइस और कम हुई, मांग जो है वो और ज्यादा क्या हो गई, बढ़ गई। तो क्योंकि ज्यादा प्राइस में कम demand है और कम प्राइस में ज्यादा demand है, तो हमेशा एक डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व बनता है और वो कर्व हमेशा लेफ्ट से राइट रीड किया जाता है और बनता है। वाई? Because हम जीरो ओरिजिन कहां से स्टार्ट करते हैं, जीरो से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो ये बिल्कुल बेसिक law of demand था। यहां तक तो कोई डाउट नहीं होगा आपको। इनकेस अगर थोड़ा मोड़ा कोई डाउट निकल रहा है तो प्लीज पूछ लो।
यहां तक किसी को कोई डाउट नहीं निकल रहा? और अगर निकल रहा है तो प्लीज पूछ लो, कोई डाउट नहीं है। ये बहुत सिंपल सी चीज थी। तो हमें क्या करना है, हमें इसी Demand Curve का मूवमेंट्स एंड शिफ्टिंग पढ़ना है कि किस कंडीशन में ये जो Demand Curve है ये मूव करेगा और किस कंडीशन में ये Demand Curve अपनी जगह से शिफ्ट करेगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ध्यान से समझने वाला टॉपिक है, क्योंकि एग्जाम में यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एंड ट्रिकी क्वेश्चन होते हैं, आप कर नहीं पाओगे अगर ध्यान से सुनोगे नहीं। ठीक है, ओके, चलो बैक करते हैं हम और हम पहुंच जाते हैं अब जो हमारा टॉपिक है main, extension and contraction of demand curve, या जिसे आप मूवमेंट्स इन Demand Curve कहते हो। ठीक है, अब यहां पर तुम देखो, यहां पर अगर ध्यान से आप देख रहे हो, दो कर्व, दो कर्व आपको यहां पर बनके दिख रहे हैं। ठीक है, अब देखो यहां पर दो कर्व आपको दिखाई दे रहे हैं, एक में लिखा है Contraction और एक में लिखा है Extension। सबसे पहली चीज, पहले हम कर्व पढ़ेंगे ध्यान से, पहले हम कर्व समझेंगे ध्यान से, अपने आप बाकी सारी चीजें आपको समझ में आएंगी। ठीक है, अगर इन दोनों कर्व में देखो, ठीक है, तो क्या Demand Curve, ये जो Demand Curve है ये अपनी जगह से शिफ्ट हो रहा है, यानी इधर उधर हो रहा है? यस और नो का आंसर दो मेरे साथ, यस और नो बोलो जरूर से। इन दोनों सिचुएशन में क्या Demand Curve अपनी जगह से हिल-डुल रहा है, इधर उधर हो रहा है, शिफ्ट हो रहा है, लेफ्ट या राइट जा रहा है? नहीं जा रहा। तुम देखोगे Demand Curve उसी के अलोंग है, या तो उसी के अलोंग ऊपर जा रहा है या फिर उसी के अलोंग नीचे आ रहा है। तो सबसे पहली चीज, इस कंडीशन को हम कहेंगे मूवमेंट्स। इन कंडीशन को हम क्या कहेंगे? मूवमेंट्स। मूवमेंट्स हमेशा एक Demand Curve के अलोंग ही होती है, याद रखिएगा। यानी अगर Demand Curve मूवमेंट्स बता रहा है, इसका मतलब है Demand Curve उसी में या तो ऊपर जा रहा होगा या नीचे आ रहा होगा, लेफ्टवर्ड और राइटवर्ड शिफ्ट नहीं हो रहा है। Okay, first point is clear. Now second point, यहां देखो ध्यान से, भाई अगर हम ये देखेंगे तो हमारा प्राइस P1 था, ओरिजिनल प्राइस हमारा क्या था, P1 था, जिसमें हमारी demand जो है वो Q1 थी, थी या नहीं थी? ठीक है, यानी ये हमारा पहला पॉइंट था ए। हमारा ओरिजिनल प्राइस P1 था और हमारी demand D1 या Q1 थी। प्राइस बढ़ा, प्राइस बढ़ के P2 हुआ तो demand घटकर Q2 हो गई। प्राइस बढ़ने से demand कम हो गई, तो हम यहां पॉइंट बी पे पहुंच गए, पहुंच गए। यानी अब ध्यान से देखो यहां पर क्या-क्या देखने वाला है। इस ग्राफ से हमें समझ में आ रहा है जब हमारा प्राइस बढ़ रहा है तो demand कम हो रही है, और इसमें जो पॉइंट है वो ए से बी में मूव किया, यानी अपवर्ड गया, अपवर्ड गया कि नहीं? ए से कहां पहुंच गया? बी। और इसे हमने कहा Contraction, इसे हमने क्या कहा? Contraction कहा है। कुछ समझ में आया? देखो ध्यान से, अगर याद रखिएगा जब हम मूवमेंट्स की बात करते हैं तो एक Demand Curve मूव तब करेगा जब प्राइस बदलेगा, यानी मूवमेंट कब आएगी? जब प्राइस चेंज होगा और बाकी फैक्टर्स क्या रहेंगे, अदर फैक्टर्स क्या रहेंगे? कांस्टेंट। यानी इनकम अपनी जगह है, फैशन अपनी जगह है, क्लाइमेट अपनी जगह है, ये सब अपनी जगह है, कांस्टेंट है। लेकिन अगर प्राइस की वजह से demand चेंज हो रहा है तो Demand Curve में हमेशा मूवमेंट्स आती हैं। तो Demand Curve में हमेशा क्या आती है? मूवमेंट्स आती हैं। यानी Demand Curve उसी के अलोंग मूव करेगा, या तो अप या तो डाउन। सबसे पहला पॉइंट, यानी अगर प्राइस की वजह से demand चेंज हो रहा है तो Demand Curve हमेशा क्या करेगा? अपवर्ड मूव करेगा या डाउनवर्ड मूव करेगा। अब इसमें जो पहली कंडीशन मैंने सिखाई वो सिखाई Contraction की। कॉन्ट्रैक्ट मतलब सिकुड़ना, याद रखना, कॉन्ट्रैक्ट यानी सिकुड़ रहा है, तो demand से याद रखना। Demand अगर कम होगी तो Contraction होगा, इससे हमेशा याद रखना, ये पॉइंट से याद रखना।
Demand अगर सिकुड़ रही है, कम हो रही है, तो वो Contraction कहलाता है। तो Demand कब किस कंडीशन में होगी? जब प्राइस बढ़ेगा। तो अगर प्राइस बढ़ने से Demand कम हो रही है तो इसे हम कहेंगे Contraction. और इस कंडीशन में हमेशा Demand Curve अपवर्ड मूव करेगा। समझ में आया? यानी देख लो, प्राइस P1 था, Demand Q1 थी, ए पॉइंट पे थे। प्राइस बढ़कर P2 हुआ तो Demand इसकी वजह से घट गई और हम B पे पहुंच गए, यानी Demand कम हुई तो इसे हमने कहा Contraction. और इस Contraction के केस में हमारा Demand Curve कहां मूव हुआ? अपवर्ड मूव हुआ। समझ में आया? यहां तक किसी को कोई डाउट? चलो अब इसमें देखो, यहां हमारा ओरिजिनल प्राइस P1 था और Demand हमारी Q1 थी, यानी हम इस पॉइंट पे थे, ठीक है। यानी ओरिजिनल प्राइस P1 था और हमारी Demand जो थी वो क्या थी? Q1 थी। प्राइस हमने कम किया, प्राइस कम होकर P2 हुई तो Demand बढ़कर Q2 हो गई, तो हम कहां पहुंच गए? इस पॉइंट पर पहुंच गए। यानी यहां पर क्या हुआ? यहां पर प्राइस, ध्यान से देखो, यहां पर क्या हो रहा है? यहां पर प्राइस कम हो रहा है जिसकी वजह से Demand बढ़ रही है, है ना। इस Demand बढ़ने से याद रखना, इस कंडीशन को हम कहेंगे Extension. इस कंडीशन को हम क्या कहेंगे? Extension. कॉन्ट्रैक्ट मतलब सिकुड़ना, यानी Demand कम हो रही है। Extension यानी एक्सपैंड होना, यानी Demand बढ़ रही है। यानी प्राइस घटाने से Demand क्या हुई? बढ़ी। और इसे हमने क्या कहा? इसे हमने कहा Extension. और Extension में तुम देखोगे हमारा Demand Curve किधर की तरफ मूव कर रहा है? डाउनवर्ड। किधर की तरफ मूव कर रहा है? डाउनवर्ड। तो यहां पर बहुत ध्यान देने की जरूरत है। जब Demand बढ़, यहां पर घट रही है तो Demand Curve जो है वो अपवर्ड मूव कर रहा है। अगर Demand घट रही है तो अपवर्ड मूव कर रहा है, और अगर demand घट रही है या फिर अगर हम कह सकते हैं demand बढ़ रही है तो demand बढ़ने में ये डाउनवर्ड मूव करेगा, और अगर demand जो है कम हो रही है तो ये अपवर्ड मूव करेगा। समझ में आया हाँ या ना इन दोनों में? तो यहां पर आपके लिए समझने वाले पॉइंट्स बहुत सारे हैं। सबसे पहला, मूवमेंट्स किस केस में होती है? एक Demand Curve में मूवमेंट्स हमेशा याद रखना तभी होगी जब प्राइस चेंज होगा और बाकी फैक्टर्स कांस्टेंट रहेंगे। यानी प्राइस बढ़ने से demand कम हो रही है और प्राइस कम होने से demand बढ़ रही है, तो Demand Curve उसी के अलोंग, उसी कर्व के अलोंग या तो अपवर्ड जाएगा या फिर डाउनवर्ड जाएगा। ये कब अपवर्ड जाएगा? अगर प्राइस बढ़ने से demand कम हो रही है तो इस कंडीशन को हम कहते हैं Contraction, और यहां Demand Curve अपवर्ड जाएगा। और अगर प्राइस कम होने से demand बढ़ रही है तो इसे हम कहेंगे Extension, और यहां पर Demand Curve डाउनवर्ड आएगा। समझ में आ गया? कूल, अच्छी तरीके से। तो चलिए यहां पर मुझे आंसर देंगे आप सारे के सारे स्टूडेंट जल्दी से। मूवमेंट्स किस केस में होगी? मूवमेंट्स हमेशा दो होंगी, या तो Demand Curve अपवर्ड मूव करेगा या Demand Curve डाउनवर्ड मूव करेगा। मूवमेंट तब होती है जब प्राइस चेंज होता है और अदर फैक्टर्स क्या रहते हैं? अदर फैक्टर कांस्टेंट रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, अपवर्ड कब मूव करेगा? अपवर्ड तब होगा जब याद रखना प्राइस बढ़ने से demand कम होगा, और इसे हम क्या कहेंगे? Contraction कहेंगे। Contraction के केस में हमेशा अपवर्ड मूवमेंट होता है। ओके, चलो डाउनवर्ड कब मूव होगा? जब प्राइस कम होने से demand बढ़ेगी, और इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम Extension कहेंगे, और यहां पर Demand Curve डाउनवर्ड मूव करेगा। कूल, <coughs> सॉरी भाई, वीडियो को लाइक और शेयर प्लीज करो जरूर से। मैं देख पा रही हूँ स्टूडेंट्स है हमारी क्लास में, लेकिन वो वीडियो को लाइक और शेयर नहीं कर रहे हैं। भाई ये आपका काम है, आप जितना वीडियो को लाइक और शेयर करोगे ना उतने हमसे यहाँ पर स्टूडेंट्स जो हैं वो जुड़ेंगे। ठीक है, कूल, चलो बहुत बढ़िया। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं, Extension और Contraction हमने पढ़ लिया। अब हम बात करेंगे shiftings in demand curve. Shiftings यानी या तो लेफ्टवर्ड जाएगा या फिर राइटवर्ड जाएगा। अब तुम यहां पर देखो ध्यान से दोनों, ठीक है। अब यहां पर तुम्हें क्लियरली देखने को मिल रहा है कि Demand Curve लेफ्टवर्ड या फिर राइटवर्ड जा रहा है। इधर देखो और इधर देखो, एक तरफ राइटवर्ड जा रहा है, एक तरफ लेफ्टवर्ड जा रहा है। यहां Demand Curve क्या हो रहा है, लेफ्टवर्ड या फिर राइटवर्ड जा रहा है, ठीक है। तो अब यहां पर मैं आपको समझाऊंगी ये किस कंडीशन पर होता है। चलो ध्यान से देखते हैं। ओके, सबसे पहले अगर Demand Curve शिफ्ट हो रहा है तो वो किस कंडीशन में शिफ्ट हो रहा है। अगर तुम दोनों ग्राफ देखोगे तो दोनों ग्राफ में क्या प्राइस में कोई चेंज आ रहा है? यस और नो का आंसर दो, सिर्फ ग्राफ देखकर बताओ, क्या प्राइस में कोई चेंज आ रहा है? प्राइस यहां 60 है, 60 ही रुपए है। यहां प्राइस 60 है, 60 ही रुपए है। क्या प्राइस में कोई चेंज आ रहा है? नो, बिल्कुल सही कहा। यानी अगर Demand Curve अपनी जगह से शिफ्ट हो रहा है, शिफ्ट हो रहा है, इसका मतलब है प्राइस कांस्टेंट है, यानी प्राइस नहीं बदल रहा है, प्राइस अपनी जगह स्थिर है। लेकिन फिर भी, फिर भी क्या हो रहा है, फिर भी हमारा Demand या तो बढ़ रहा है या तो घट रहा है। यहां पर बढ़ रहा है, यहां पर घट रहा है, यानी Demand में चेंज आ रहा है, प्राइस की वजह से नहीं, अदर फैक्टर्स की वजह से, यानी फैक्टर्स बदल रहे हैं। अदर फैक्टर्स क्या है? वेरिएबल, जैसे कि इनकम बदल जाए, इनकम चेंज होने, इनकम बढ़ने की वजह से Demand बढ़ रही है, इनकम घटने की वजह से Demand घट रही है, तो हमारा Demand Curve या तो राइटवर्ड मूव करेगा या लेफ्टवर्ड। फैशन की वजह से, टेस्ट एंड प्रेफरेंस की वजह से, क्लाइमेट की वजह से, अगर इनका असर Demand में पड़ रहा है तो Demand Curve या तो लेफ्टवर्ड जाएगा या तो राइटवर्ड जाएगा। ओके, अब यहां पर देखो, प्राइस अपनी जगह स्थिर है, लेकिन demand बढ़ रही है, किसी भी चीज की वजह से हो सकती है, मान लो इनकम बढ़ने की वजह से demand बढ़ी, या फैशन चेंज होने की वजह से demand बढ़ी। अगर demand बढ़ रही है तो देयर इज ऑलवेज, यहां पर हमेशा क्या होगा, rightward shifting of demand curve होगा, यानी Demand Curve किधर की तरफ जाएगा, राइट की तरफ जाएगा। किधर की तरफ जाएगा, राइट की तरफ जाएगा। समझ में आया? और अगर किसी भी अदर फैक्टर प्राइस के अलावा, यानी प्राइस नहीं बच्चे, प्राइस के अलावा कोई और फैक्टर की वजह से demand घट रही है, demand क्या हो रही है, घट रही है, तो याद रखिएगा ये किधर की तरफ शिफ्ट होगा, लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होगा, लेफ्टवर्ड शिफ्टिंग होगी। समझ में आया कुछ? हाँ या ना का जवाब दो। तो demand बढ़ेगी। अच्छा, क्लाइमेट है, फैशन है, इनकम है, टेस्ट एंड प्रेफरेंस है, इनकी वजह से demand बढ़ रही है तो Demand Curve राइटवर्ड शिफ्ट होगा, इनकी वजह से demand घट रही है तो Demand Curve लेफ्टवर्ड शिफ्ट होगा। प्राइस की वजह से अगर demand चेंज हो रही है तो Demand Curve में मूवमेंट्स होते हैं, वो या अप जाएगा या डाउन। अगर demand घटेगी तो अपवर्ड जाएगा और अगर demand बढ़ेगी तो वो डाउनवर्ड जाएगा। समझ में आया हाँ या ना? यहां तक समझ में आया, यस और नो? इतना अच्छे समझ में आया? तो हम कुछ क्वेश्चंस कर ले, कुछ क्वेश्चंस करोगे कि भाई हम देखेंगे कितना तुमने पढ़ा, कितना तुम्हें समझ में आया, कैसे तुम्हें समझ में आया। चलो इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ क्वेश्चंस जरूर करवाऊंगी ताकि मैं ये समझ पाऊं कि आपको कितना समझ में आया। सी द फर्स्ट क्वेश्चन, पहला question, when there is a increase in the income, ध्यान से देखो क्या लिखा है कि अगर इनकम बढ़ रही है तो Demand Curve क्या होगा, अपवर्ड मूव करेगा, डाउनवर्ड मूव करेगा, राइटवर्ड शिफ्ट करेगा या फिर लेफ्टवर्ड शिफ्ट करेगा। तस्नीम, अली, विकास, अदिति, परफेक्ट, बहुत बढ़िया और एकदम सही आंसर दिया जितने बच्चे वॉचिंग है सब के सब। Please like and share the video guys, सब के सबको लाइक एंड शेयर करना है वीडियो को।
ओके, तो अब सोचो यहां पर इनकम चेंज हो रही है जिसकी वजह से demand जो है बढ़ रही है या घट रही है। तो सबसे पहले यहां पर ए और बी ऑप्शन तो हो ही नहीं सकते। इनकम बढ़ रही है यानी demand बढ़ रही होगी, और demand अगर बढ़ रही है तो demand बढ़ने से Demand Curve किधर की तरफ जाएगा? राइट की तरफ शिफ्ट होगा। बहुत बढ़िया, शानदार, बहुत मजा आया। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर ध्यान से देखकर आंसर देना। स्क्रीन देखो, अगर प्राइस में डिक्रीज हो रहा है तो Demand Curve क्या होगा? अपवर्ड मूव करेगा, डाउनवर्ड मूव करेगा, राइटवर्ड शिफ्ट करेगा या लेफ्टवर्ड शिफ्ट करेगा? बताओ भाई, सबके सब आंसर दो भाई। सोचो सोचो सोचो, गलती नहीं चाहिए, गलती नहीं चाहिए। मुझे पता है कि गलती कर रहे हो, मुझे पता है कि गलती कर रहे हो। यहां से एक बच्चे ने सही आंसर दिया। भाई सोचो, बना कर देखो क्या कहा जा रहा है। प्राइस घट रहा है, चलो मान लो ये है प्राइस P1 था, demand D1 है। प्राइस घटकर P2 हुआ तो demand बढ़ जाएगी। प्राइस घटकर P2 हुआ तो demand बढ़ जाएगी। और हम पहले यहां थे, अब कहां शिफ्ट हो जाएंगे? यहां पर। तो यानी यहां पर क्या शिफ्ट होगा? डाउनवर्ड शिफ्टिंग होगा। यानी जब प्राइस घटेगा तो demand बढ़ेगी और इस कंडीशन में Demand Curve डाउनवर्ड शिफ्ट होगा। और इस कंडीशन को हम कहते क्या हैं? इस कंडीशन को हम कहते क्या? Extension या Contraction? इस कंडीशन को हम कहते क्या हैं? Extension या Contraction? तो प्राइस घट रहा है, demand बढ़ रही है। Demand बढ़ने से याद रखना बढ़ रही यानी Extension. ट्रू, बहुत बढ़िया, शानदार, मतलब अच्छे समझ में आया आज की क्लास, मतलब बेहतरीन तरीके से समझ में आई आज की क्लास। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर प्राइस बढ़ रहा है जिसके कारण Demand Curve क्या होगा? प्राइस बढ़ रहा है, इसके कारण Demand Curve क्या होगा? बोलो।
बिल्कुल, जब प्राइस अगर क्या हो रहा है गाइस, प्राइस बढ़ रहा है तो demand क्या होगी, घटेगी। प्राइस बढ़ेगा तो demand घटेगी, इसे हम क्या कहेंगे, Contraction कहेंगे। और Contraction के समय पर Demand Curve कहाँ जाएगा, अपवर्ड मूव करेगा। Demand Curve कहाँ जाएगा, अपवर्ड मूव करेगा। समझ में आ गया अच्छी तरीके से? बताओ यहां तक किसी को कोई डाउट? अच्छे समझ में आ गया? Welcome है आज की क्लास में। जैसा कि आज का टॉपिक आप सब देख रहे हो, it is elasticity of demand, यानी आज की क्लास में हम मांग के लोच के बारे में बात करेंगे। It is a part of theory of consumer behaviour. Last class में, यानी कल की क्लास में, यस्टरडे क्लास में मैंने आप सबको movements and shifting of demand curve समझाया था, और आज एक अगेन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर एवरीवन, मैं कह सकती हूँ क्लास ट्वेल्थ पढ़ रहे हो, CHSL की तैयारी कर रहे हो, cgl की तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम में economics आती है, इस टॉपिक से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। कामेश्वर, आ, बिल्कुल बेटा मैं स्टार्ट करूंगी, ठीक है, जैसे ही पेड स्टार्ट होगा वैसे ही। अभी फिलहाल हम सब फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहे हैं, ठीक है। ओके, तो आज का टॉपिक आप देख सकते हो elasticity of demand, यानी मांग की लोच के बारे में हम डिस्कस करेंगे। आज के क्लास के क्या-क्या टॉपिक्स होंगे। पहले तो हम सिंपल elasticity of demand मैं आपको समझाऊंगी what is elasticity of demand. Next is formula, मतलब कैसे निकाला जाता है elasticity of demand. Then जो मेन क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं situations of elasticity of demand से। तो बिना किसी देर करे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अबाउट elasticity of demand, यानी मांग की लोच हम किसे कहते हैं, ठीक है। अब यहां पर मैं तुम सबको ध्यान से समझाऊंगी, ध्यान से सुनो और समझो। Elasticity of demand को हम Extension कहते हैं law of demand का, यानी law of demand की वर्किंग जहां पर कंप्लीट हुई थी ना गाइस, वहां से elasticity of demand की वर्किंग स्टार्ट होती है। अभी तक टिल now हम सिर्फ इतना जानते हैं कि अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता है तो demand कम हो जाती है, है ना। हम सिर्फ इतना जानते हैं कि अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता है तो demand क्या होगी, कम, और प्राइस कम होता है तो demand बढ़ती है, जैसा कि मैंने law of demand में आप सबको समझाया था। बट elasticity of demand इसी के Extension को कहते हैं, यानी यहां पर हम ये पढ़ेंगे कि अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ा है, फॉर एग्जाम्पल 50% किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ा, तो प्राइस कितना बढ़ने के कारण उसकी डिमांड कितनी नीचे घटी है, या प्राइस कितना नीचे गिरने के कारण डिमांड कितनी उसकी ऊपर बढ़ी है, इसे हम कहेंगे इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, इसे हम कहेंगे मांग की लोच। यहां पर आप ये बताने लगोगे, जैसे मैंने पूछा कि अगर किसी प्रोडक्ट की एक्स वाई जेड की डिमांड जो है या प्राइस जो है 30% बढ़ी है, तो इस 30% राइज की वजह से इसकी डिमांड कितना प्रतिशत नीचे गिरी होगी? क्या वो 30% से ज्यादा गिरी होगी, कम गिरी होगी? 30% ही गिरी है। यानी हम प्राइस के अकॉर्डिंगली, प्राइस कितना बदल रहा है उसके अकॉर्डिंगली कितनी डिमांड में बदलाव आ रही है, इससे हम क्या कहते हैं? इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, यानी मांग की लोच कहते हैं। इतना समझ में आया सबको? तो यहां पर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की डेफिनेशन लिखी है, एक बार देखो। Elasticity of demand is the measure और you can say the responsiveness. Responsiveness किस चीज का? Changes in demand to the price of the product, यानी प्राइस के कारण कितना डिमांड में चेंज हुआ है, that is known as elasticity of demand. इसे हम क्या कहेंगे? मांग की लोच कहेंगे। लॉ ऑफ डिमांड क्या कह रहा था? प्राइस बढ़ता है, डिमांड गिरती है। इलास्टिसिटी क्या कह रहा है? प्राइस कितना बढ़ा, इसके कारण डिमांड कितनी गिरी, या प्राइस कितना गिरा जिसके कारण डिमांड कितनी बढ़ी, that is known as elasticity of demand. इसे हम क्या कहते हैं? मांग की लोच कहते हैं। अब यहां पर हिंदी वाले स्टूडेंट हिंदी में डेफिनेशन देख सकते हो। सिंपल कि मांग में हमारा कितना बदलाव आया in accordance to the price of that product. अब हम बात करते हैं कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आखिरकार निकाली कैसे जाती है। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का फॉर्मूला क्या होता है? Good afternoon Neha, good afternoon Nipurna, good afternoon everyone. Please like and share the video guys. आप जितने भी स्टूडेंट्स वाचिंग है सबका काम है कि आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना है ताकि हमसे यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा बच्चे जुड़ सकें। ठीक है, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं what is the formula of elasticity of demand, यानी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आखिरकार कैसे निकाली जाती है।
तो मैंने कहा प्राइस में कितना प्रतिशत बदलाव आया, जिसके कारण demand में कितना प्रतिशत बदलाव आया, उसी को हमने elasticity of demand कहा। अब यहाँ पर आप elasticity of demand का फॉर्मूला देख सकते हो हिंदी और इंग्लिश दोनों में। It says percentage change in demand, यानी मांग में कितना प्रतिशत चेंज आ रहा है डिवाइडेड बाय प्राइस में कितना प्रतिशत चेंज आ रहा है। अगर आप demand के चेंज को प्राइस के चेंज से डिवाइड करते हो तो जो आता है उसे हम क्या कहते हैं, elasticity of demand. यानी बता रहा है कि प्राइस में कितना प्रतिशत चेंज आया, इसके कारण हमारे demand में कितना प्रतिशत चेंज आया। अब यहाँ पर elasticity of demand का एक और फॉर्मूला है, एक और तरीके से आप elasticity of demand निकाल सकते हो। अब वो तरीका क्या है, सी, हम परसेंटेज चेंज इन demand की जगह demand के परसेंटेज चेंज कैसे निकाला जाता है उसे पुट कर सकते हैं। जैसे मान लो पचास रुपए का प्रोडक्ट सौ रुपए का हो गया, तो कितना प्रतिशत बदलाव आया, कैसे निकालते हो? हम निकालते हैं D one new demand minus old demand upon old demand into hundred. Percentage change in demand कैसे निकालते हो? ऐसे ही तो निकालते हो ना, new demand minus old demand upon old demand into hundred. अब डिवाइड, डिवाइड लगाए, प्राइस का परसेंटेज कैसे निकालते हो? New price minus old price upon old price into hundred. अब हमने यहाँ पर ये काट दिया, ठीक है। देखो डी वन माइनस डी, इसे हम क्या लिख सकते हैं? डी वन माइनस डी को गाइस हम लिख सकते हैं change in demand upon original demand divided by P one minus P को हम change in price upon original price लिख सकते हैं। ये यहाँ से हमने किया था, ठीक है, यहाँ से किया था ना। ये चीज जो थी डी वन माइनस डी, इसको देखो यहाँ पर क्या लिखा, change in demand upon change in, sorry, original demand divided by change in price upon original price. अब आगे देखो यहाँ पर change in demand upon original demand into price upon change in price.
इसको और थोड़ा सही करके लिख दो तो change in demand upon change in price into original price upon original demand. ये होते हैं दो फॉर्मूला Elasticity of Demand के। एक ये फॉर्मूला है और एक फॉर्मूला क्या है, elasticity of demand is equals to percentage change in demand upon percentage change in price. इसी फॉर्मूले से हमारा ये फॉर्मूला बना है, डिराइव हुआ है। ओके, कूल है, ठीक है। यहां पर बहुत सिंपल क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एक प्रोडक्ट का प्राइस मान लो 50% चेंज हुआ, ठीक है, प्राइस में चेंज 50% है, Demand में चेंज जो है वो 25% है, बताओ इसकी Elasticity of Demand कितनी होगी। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, एकदम सिंपल और आसान। तो अगर ऐसा क्वेश्चन है तो हम ये फॉर्मूला निकालेंगे या ये फॉर्मूला लगा के आंसर ले लेंगे। इसके अलावा जैसे प्राइस दिया है, Demand दिया है, फिर चेंज, नया प्राइस दिया है, नया Demand दिया है, तो हम ये फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। तो ये सिंपल है, इसका आंसर क्या आएगा? अच्छा बता ही दो इसका आंसर क्या आएगा। सारे के सारे स्टूडेंट्स, मैं जितने स्टूडेंट्स को यहाँ पर देख रही हूँ सबके सब वीडियो को प्लीज लाइक एंड शेयर करें जल्दी से। हाँ जी, तो इसका आंसर क्या आएगा? बहुत सिंपल है, Elasticity of Demand भाई सिंपल पुट कर दो, 25 अपॉन 50, आंसर कितना आ गया 1/2, यानी 0.5। यानी इस केस में हमारे लिए Elasticity of Demand कितनी हो गई, 0.5। भाई क्यों उल्टा क्यों कर रहे हो, दो क्यों कर रहे हो? Percentage change in demand upon percentage change in price है ना guys. Percentage change in demand यहां पर कितना है 25, प्राइस कितना है 50, तो 2 आएगा या 0.5 आएगा? भाई डिवाइड करना तो आप सबको पता है ना, 25 बाय 50 इज 1/2 यानी 0.5। कूल डन। तो ये है आपके लिए Elasticity of Demand यानी मांग की लोच। ये सिंपल एक इंट्रोडक्शन था। यहां से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं और इसकी डेफिनेशन से, इसके फॉर्मूले से रिलेटेड, और तो और ये कुछ छोटे मोटे न्यूमेरिकल, बिल्कुल जीरो लेवल के न्यूमेरिकल्स होते हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं। तो simple, what is Elasticity of Demand? मांग की लोच इज प्राइस में कितना प्रतिशत चेंज आया जिसके कारण Demand में कितना प्रतिशत चेंज आया, उसे हमने क्या कहा, Elasticity of Demand, मांग की लोच। Now we are moving to a very important part जिसे हम कहते हैं The situations of elasticity of demand, यानी elasticity of demand की पांच अलग अलग सिचुएशन होती हैं और जो एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं ना गाइस, वो इस पांच सिचुएशन से ही रिलेटेड पूछे जाते हैं। तो there are five situations of elasticity of demand. मांग के लोच की पांच स्थिति होती हैं। सी यहां पर ध्यान से, the first is perfectly elastic demand, the second is perfectly inelastic demand, then relatively elastic, relatively inelastic and unitary elastic. ये है पांच सिचुएशन elasticity of demand की और इन्हीं पांच सिचुएशन से रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इन्हीं पांच सिचुएशंस के रिगार्डिंग। रूमा गुड आफ्टरनून। मैं आपको यहां पर क्या करूंगी, इन पांचों सिचुएशंस को डिटेल में समझाऊंगी। भाई ये पांचों सिचुएशन समझो, अपनी आसपास की जिंदगी से रिलेट करो और सिचुएशन के एग्जाम्पल तुम सब मुझे दोगे। मैं सिर्फ आपको ये बताऊंगी कि इन सिचुएशंस का मतलब क्या है, उसके बाद इसको समझ के आंसर्स मुझे देने हैं, तुम सबको आंसर्स मुझे देने हैं कि इन सिचुएशन से रिलेटेड कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जो कि इन सिचुएशंस में आ सकता है। तो तैयार है, एक एक सिचुएशंस के बारे में स्टार्ट करें, यस और नो? हाँ जी गाइस, एक एक सिचुएशंस के बारे में स्टार्ट करें। बिल्कुल, चलिए बहुत बढ़िया। तो हमारी सबसे पहली सिचुएशन क्या है, ये मैं ग्राफ आपको बाद में दिखाऊंगी, ग्राफ अभी नहीं, पहले सिचुएशन समझो, बाद में ग्राफ समझेंगे। सबसे पहले सिचुएशन है परफेक्टली इलास्टिक demand, इसे हम पूर्ण लोचदार मांग कहते हैं। परफेक्टली इलास्टिक demand हमसे कहता है एक ऐसे सिचुएशन इमेजिन करो जहां प्राइस में इतना माइनर, इतना हल्का सा चेंज आ रहा है कि आम जिंदगी में इस माइनर से चेंज को हम अप्रोक्सीमेटली जीरो के बराबर कंसिडर करते हैं। जैसे सौ रुपए का कोई प्रोडक्ट है, मान लो उसमें हमने एक रुपए बढ़ा दिया, एक सौ एक रुपए हो गया, ठीक है, यानी हमारा प्राइस में बहुत माइनर सा change, there is a small change in the price of the product, यानी कहा जा रहा है कीमतों में बहुत माइनर सा चेंज उस प्रोडक्ट की demand को इनफाइनाइट तौर से चेंज करता है।
ठीक है, तो इसे हम कहेंगे परफेक्टली इलास्टिक डिमांड, यानी हल्का सा प्राइस बढ़े, सोचो एक दो रुपए बढ़ने की वजह से मान लो इंडिया में हर कोई वो प्रोडक्ट खरीदना छोड़ दे, या एक दो रुपए कम होने की वजह से मान लो इंडिया में हर कोई वो प्रोडक्ट खरीदना शुरू कर दे, तो उसे हम क्या कहेंगे? परफेक्टली इलास्टिक डिमांड, यानी पूर्ण लोचदार मांग। दो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। पहला, प्राइस में चेंज कितना होना चाहिए? सारे के सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में आंसर दे। प्राइस में चेंज कितना होना चाहिए? Minor, is small, approximately how much? Approximately zero के बराबर। डिमांड में चेंज कितना होना चाहिए? इनफाइनाइट, यानी असीमित, और इसे हम क्या कहेंगे? परफेक्टली इलास्टिक डिमांड कहेंगे। अब ध्यान से सुनो, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का फॉर्मूला होता है percentage change in demand upon percentage change in price. यही फॉर्मूला होता है, सिंपल है ना। अच्छा, प्राइस में चेंज एकदम माइनर सा हो रहा है, मैं बार बार कह रही हूं अप्रोक्सीमेटली जीरो के बराबर। परसेंटेज चेंज इन प्राइस को हमने जीरो पुट कर दिया, ऊपर मैं कुछ भी नंबर रखूं, नीचे जीरो रखूं, आंसर किसके बराबर आएगा? एनीथिंग अपॉन जीरो, आंसर किसके बराबर आएगा? इनफाइनाइट, यानी असीमित। और इसीलिए याद रखिएगा परफेक्टली इलास्टिक डिमांड में इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड किसके बराबर होगी? इनफाइनाइट, यानी असीमित के बराबर होगी। ठीक है, ओके। अब जरा सोचो, दिमाग लगाओ, क्या कभी तुमने कोई भी ऐसा प्रोडक्ट देखा है? क्या कभी आपने कोई भी ऐसा प्रोडक्ट देखा है जिसमें प्राइस सिर्फ एक दो रुपए बढ़े और हर कोई वो प्रोडक्ट खरीदना छोड़ दे या हर कोई वो प्रोडक्ट खरीदना शुरू कर दे? कभी देखा ऐसा? भाई ऐसा होता नहीं है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि इतना माइनर सा चेंज डिमांड को इनफाइनाइट तौर से चेंज करते, पॉसिबल ही नहीं है। That's why perfectly elastic demand is an imaginary situation. ये क्या है? काल्पनिक स्थिति है और इसका रियल लाइफ में कोई भी एग्जिस्टेंस नहीं है। तो what are the points to remember? First point, answer दो मेरे साथ, प्राइस में चेंज कितना होगा? परफेक्टली इलास्टिक डिमांड, प्राइस में चेंज कितना है? Minor, approximately zero.
Demand में चेंज कितना है? इनफाइनाइट यानी असीमित। Elasticity of demand किसके बराबर है? इनफाइनाइट यानी असीमित के बराबर है। क्या ये रियल लाइफ में एग्जिस्ट करता है? No, it is an imaginary condition, काल्पनिक स्थिति होती है। अब यहां पर इसका ग्राफ देखो ध्यान से। अगर आप यहां पर ग्राफ देखोगे, ठीक है, सी प्राइस में चेंज इतना माइनर सा हो रहा है कि पी था पी ही रहने दिया। प्राइस में चेंज क्या है? इतना माइनर है कि पी था पी ही रहने दिया। प्राइस में माइनर सा चेंज demand को इनफाइनाइट तौर से चेंज कर रहा है। तो देखो demand को मैंने पैरेलल लाइन से रिप्रेजेंट किया है। पैरेलल लाइंस का मीटिंग पॉइंट नहीं होता, हम क्या मानते हैं ये इनफाइनाइट में मीट करती है, और इसीलिए ये ग्राफ जो है वो है परफेक्टली इलास्टिक demand का ग्राफ। हमेशा एक हॉरिजॉन्टल लाइन से ग्राफ रिप्रेजेंट होगा, क्योंकि प्राइस में माइनर सा चेंज है और मांग यानी demand में इनफाइनाइट यानी असीमित बदलाव है, तो हमेशा एक हॉरिजॉन्टल लाइन होगी, याद रखेंगे, ठीक है, डन है। इस पेज में किसी को कोई डाउट है तो प्लीज पूछ लो, एनीवन, किसी को कोई भी डाउट है यहां पर परफेक्टली इलास्टिक demand में तो प्लीज पूछ लो, नहीं तो हम सेकेंड सिचुएशन की तरफ मूव करेंगे। और we have second situation that is known as perfectly inelastic demand. जो परफेक्टली इलास्टिक था ना, उसका जस्ट ऑपोजिट है परफेक्टली इनइलास्टिक demand. क्या है ये कह रहा है प्राइस में आपकी मर्जी है, आप चाहे जितना चेंज कर लो। परफेक्टली इलास्टिक क्या कह रहा था? प्राइस में माइनर सा चेंज होगा। ये कह रहा है प्राइस में आपकी मर्जी है, आपको मैंने फ्री हैंड दिया, आप चाहे जितना प्राइस बढ़ा दो, चाहे जितना प्राइस नीचे गिरा दो, प्राइस में आपकी मर्जी है, आप चाहे जितना चेंज कर लो, लेकिन इतना प्राइस में चेंज आने के बावजूद भी demand पे कोई चेंज ना आए। When there is zero change in demand, मांग बदले ही ना, पचास का प्रोडक्ट पचास हजार का बिके, demand ना गिरे, पचास रुपए का प्रोडक्ट पांच रुपए का मिले, demand बढ़े भी ना, यानी प्राइस चाहे जितना घटाओ demand वहीं पर रहे।
ज्यों का तो ना बढ़े ना घटे। When there is a zero change in demand, जब demand में क्या होगा, नो चेंज, जब demand में किसी तरीके का नहीं चेंज होगा और प्राइस में आपकी मर्जी है, आप चाहे जितना चेंज कर लो, उससे हम क्या कहेंगे, परफेक्टली इन इलास्टिक demand के नाम से जानेंगे। Again formula, elasticity of demand is equals to percentage change in demand upon percentage change in price. मैं कह रही हूं demand में चेंज जीरो है, ऊपर जीरो रखा, नीचे मैंने कोई भी नंबर रखा, आंसर किसके बराबर आएगा? आंसर दो भाई। परसेंटेज चेंज इन demand अगर जीरो हो गया, ऊपर मैंने कोई भी नंबर रखा, नीचे ऊपर जीरो रखा, नीचे मैंने कोई भी नंबर रखा, आंसर किसके बराबर आएगा? जीरो। और इसीलिए यहां पर इलास्टिसिटी हमेशा जीरो होगी। अपोजिट है, परफेक्टली इलास्टिक में क्या था, प्राइस में हल्का सा चेंज, यहां पर इन इलास्टिक में क्या है, प्राइस में ज्यादा से ज्यादा चेंज। परफेक्टली इलास्टिक में क्या था, demand में बहुत ज्यादा चेंज आ रहा था वहां पर, यहां पर demand में कोई चेंज ही नहीं आ रहा है। वहां पर क्या हो रहा था, वहां पर इलास्टिसिटी of demand इनफाइनाइट था, यानी असीमित। यहां पर इलास्टिसिटी of demand जीरो है, निल, कुछ भी नहीं। वो इमेजिनरी थी, याद रखना ये भी इमेजिनरी सिचुएशन है। वाई? तुम कोई भी प्रोडक्ट उठा के देख लो, नमक जैसी बेसिक नेसेसिटी और कार जैसा लग्जरी, कुछ भी उठा के देखो, अगर प्राइस चेंज होगा तो demand चेंज होगा, क्योंकि यही law of demand समझा रहा था। Law of demand में क्या कहा था, प्राइस बढ़ेगा demand घटेगी। नमक पचास रुपए का मिल रहा है जो demand है, अगर वही नमक पांच हजार का हो जाएगा तो आपको क्या लगता है demand गिरेगी या नहीं गिरेगी? ऑफ कोर्स गिरेगी। हाँ, मैं ये जरूर मानती हूं कि प्राइस जितना ज्यादा बढ़ा है ना, demand उतनी तेजी से नहीं गिरेगी, गिरेगी बहुत कम गिरेगी। क्यों? क्योंकि नमक is a basic necessity, but गिरेगी, ऐसा नहीं हो सकता कि गिरेगी नहीं। अगर नमक का प्राइस घटेगा तो demand बढ़ेगी, और इसीलिए परफेक्टली इन इलास्टिक क्या है, एक इमेजिनरी यानी काल्पनिक स्थिति है, रियल लाइफ में इसका कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। अब इसका ग्राफ देखो, वहां पर हॉरिजॉन्टल था, इसका ग्राफ हमेशा एक वर्टिकल लाइन से रिप्रेजेंट होगा। अब अगर तुम यहां पर देखोगे लगातार प्राइस में चेंज आ रहा है। देखो P1 था, गिर के P2 हुआ, गिर के P3 हुआ, लगातार प्राइस में चेंजेस आ रहे हैं, लेकिन demand हमारी QE है, P1 में भी Q, P2 में भी क्यू और P3 में भी क्यू, वैसे ही demand है। इसीलिए परफेक्टली इनइलास्टिक का demand हमेशा एक वर्टिकल लाइन होता है। ठीक है, यहां तक समझ में आया? अच्छा बताओ, यहां तक किसी को कोई डाउट? इन दोनों सिचुएशन में किसी को कोई doubt? Perfectly elastic, perfectly inelastic, दोनों ही इमेजिनरी थी। एक में इलास्टिसिटी इनफाइनाइट था, इसमें जीरो था। वहां प्राइस में हल्का सा चेंज demand को इनफाइनाइट चेंज कर रहा था, यहां पर प्राइस में लगातार चाहे जितना चेंज कर लो demand में कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। कोई डाउट नहीं? तो भाई लाइक करो, जितने स्टूडेंट वॉचिंग है सारे के सारे वीडियो को लाइक और शेयर करो। डन। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारे लिए क्या है? अब जो सिचुएशन मैं आपको पढ़ाऊंगी वो सिचुएशन याद रखिएगा, रियल लाइफ की सिचुएशन है और इसे हम कहेंगे रिलेटिवली इलास्टिक। अभी तक मैंने इलास्टिक के आगे वर्ड क्या लगाया था? परफेक्ट। अभी तक हमने इलास्टिक के आगे वर्ड क्या लगाया था? परफेक्ट। अब हमने इलास्टिक के आगे वर्ड लगाया है रिलेटिव, यानी अपेक्षाकृत, यानी कंपैरिजन में। तो रिलेटिवली इलास्टिक demand सबसे पहली रियल लाइफ की सिचुएशन होती है। रिलेटिवली इलास्टिक demand कहता है कि अगर प्राइस में चेंज होगा तो demand में भी चेंज होगा। क्या बता रहा है? प्राइस में चेंज होगा तो demand में भी चेंज होगा, जैसे रियल लाइफ में होता है। लेकिन जैसा कि वर्ड लिखा है रिलेटिव, यानी अगर आप आपस में कंपेयर करें, इनकी आपस में तुलना करें, तो हमेशा याद रखना demand में चेंज ज्यादा होगा और प्राइस में चेंज कम। यानी रिलेटिवली इलास्टिक demand कहता है कि जहां पर demand का प्रोपोर्शनेट चेंज जो demand का है वो ज्यादा है किसके कंपैरिजन में? प्राइस में। यानी प्राइस मान लो 50% बढ़ा है तो demand 50% से ज्यादा तेजी से नीचे गिरेगी। प्राइस अगर 50% कम हुआ है तो demand 50% से ज्यादा तेजी से ही ऊपर बढ़ेगी। यानी demand में चेंज ज्यादा और प्राइस में चेंज कम।
ठीक है, अब सोचो Elasticity of Demand का जो फॉर्मूला था, Demand में चेंज अपॉन प्राइस में चेंज। अच्छा, इस फॉर्मूला में अगर हमेशा न्यूमरेटर बड़ा है और डिनोमिनेटर छोटा, यानी ऊपर वाला नंबर बड़ा है और नीचे वाला नंबर छोटा, जैसा कि यहाँ पर लिखा है कि Demand में चेंज ज्यादा होगा, तो न्यूमरेटर अगर हमेशा बड़ा है और डिनोमिनेटर हमेशा छोटा है तो जो भी आंसर आएगा वो वन से बड़ा होगा। यस और नो? हाँ या ना? भाई यहाँ पर जो भी आंसर आएगा वो क्या होगा, वन से बड़ा होगा। और इसीलिए इस सिचुएशन में Elasticity of Demand हमेशा वन से बड़ी होती है। इस सिचुएशन में Elasticity of Demand हमेशा वन से बड़ी होती है। ठीक है, इसका एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं ना, तो जैसे कि लग्जरी, <clears throat> इसका एग्जाम्पल जैसे कि luxury products, for example iPhone है, ठीक है भाई, आईफोन की कीमत मान लो तीस परसेंट बढ़ गई। सोचो जरा ध्यान से, आईफोन की कीमत मान लो थर्टी परसेंट बढ़ गई, तीस परसेंट, तो आपको क्या लगता है इंडिया में उसकी Demand तीस परसेंट से ज्यादा तेजी से नीचे गिरेगी या नहीं गिरेगी? ऑफ कोर्स ज्यादा तेजी से नीचे गिरेगी, क्योंकि आईफोन कोई हमारी जरूरत की चीज तो है नहीं। जैसे सोना, गोल्ड, गोल्ड की कीमत में अगर पांच परसेंट भी गिरावट आती है ना, तुम देखोगे लोग ज्यादा तेजी से सोना खरीदना शुरू कर देते हैं, उसकी Demand तेजी से बढ़ती है। क्यों? लोग सोचते हैं सोना सस्ता हो रहा है, अभी खरीद लो। अगर प्राइस बढ़ेगा लोग ज्यादा तेजी से खरीदना छोड़ देते हैं सोने को। क्यों? क्योंकि लोग सोचते हैं सस्ता होगा जब हम खरीदेंगे। क्योंकि ये एक ऐसी चीज है जो हम अपनी लग्जरी, अपनी इन्वेस्टमेंट्स के लिए यूज कर रहे हैं। ये जरूरत तो है नहीं कि हमें हर हाल में खरीदना है, और इसीलिए ये थोड़े ज्यादा सेंसिटिव होते हैं Demand की तरफ। यानी अगर प्राइस में थोड़ा चेंज होगा तो Demand तेजी से बदलेगी, यानी प्राइस में चेंज कम होगा और Demand में चेंज ज्यादा होगा। समझ में आया? गोल्ड हो गया, कार हो गया, शेयर्स हो गया, ये सब हमारे लिए क्या है, रिलेटिवली इलास्टिक Demand, अपेक्षाकृत लोचदार मांग। ठीक है, यहां पर देख लो ग्राफ ध्यान से, सिंपल है ग्राफ में कुछ खास नहीं है। तुम देखोगे प्राइस P1 था और इस कंडीशन में हमारी Demand Q1 थी। ध्यान से देखना, प्राइस P1 था, हमारी Demand Q1 थी। अब देखो प्राइस घट के P2 हुआ तो demand बढ़कर Q2 हो गई, हो गई। लेकिन अगर तुम देखोगे P1 P2 का डिस्टेंस कम है और Q1 Q2 का डिस्टेंस ज्यादा है, है ना? यानी demand में चेंज ज्यादा हो रहा है और प्राइस में चेंज कम हो रहा है, और इसीलिए इसे हम कहेंगे रिलेटिवली इलास्टिक demand. समझ में आया? हाँ या ना गाइस? यस और नो? इस पेज में किसी को कोई डाउट है तो प्लीज पूछो। इस पेज में किसी को कोई डाउट है? <coughs> नो डाउट? गुड, क्लियर है, शानदार, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट सिचुएशन हमारे लिए क्या है? हिंदी वाले बच्चे एक बार हिंदी में पढ़ सकते हैं, सेम चीज को यहाँ पर हिंदी ट्रांसलेट करके भी लिखा हुआ है। तो ये है आपके लिए perfectly sorry relatively elastic demand, जहां पर demand में चेंज ज्यादा आता है और प्राइस में चेंज कम आता है। ठीक है, okay, sorry sorry okay, next situation अब देखो, relatively inelastic demand, just opposite of relatively elastic, just opposite of relatively elastic. ये भी रियल लाइफ की सिचुएशन है। ये क्या कहता है भाई, demand में चेंज होगा तो प्राइस में भी चेंज होगा, यानी प्राइस और demand दोनों चेंज होंगे। लेकिन अगेन अगर आप कंपेयर करें तो प्राइस में चेंज ज्यादा होगा और demand में चेंज कम। जैसे रिलेटिवली इलास्टिक में demand में चेंज ज्यादा था, प्राइस में चेंज कम था। यहां पर कह रहे हैं इनइलास्टिक, रिलेटिवली इनइलास्टिक कह रहे हैं, मान लो प्राइस 50% बढ़ा, ठीक है, तो demand जो है कब नीचे गिरेगी, यानी 50% से कम गिरेगी। मान लो प्राइस जो है 30% गिर गया तो demand बढ़ेगी लेकिन कम तेजी से ऊपर बढ़ेगी। रिलेटिवली इलास्टिक क्या कह रहा था, प्राइस अगर 50% बढ़ा तो demand उससे ज्यादा तेजी से नीचे गिरी। रिलेटिवली इनइलास्टिक कह रहा है अगर प्राइस बढ़ा तो demand कम तेजी से नीचे गिरेगी, यानी प्राइस में चेंज जो है वो ज्यादा होगा और demand में चेंज कम। और यहां पर हमेशा इलास्टिसिटी 1 से छोटी होगी। क्यों? क्योंकि यहां पर तुम फॉर्मूले में, अगेन अब बार बार मैं फॉर्मूला नहीं लिख रही हूं, फॉर्मूले में तुम अगर लगा के देखो तो हमेशा डिनोमिनेटर अगर बड़ा होगा और न्यूमरेटर छोटा, क्योंकि प्राइस में चेंज ज्यादा है, demand में चेंज कम, न्यूमरेटर छोटा है और डिनोमिनेटर हमेशा बड़ा होगा, आंसर हमेशा वन से छोटा आएगा, उसे हम रिलेटिवली इन इलास्टिक demand कहेंगे। कूल। इसका एग्जाम्पल है नेसेसिटीज, यानी रोजाना की जरूरत की चीजें, वो इनइलास्टिक होती, वो ज्यादा सेंसिटिव नहीं होती है डिमांड्स के टुवर्ड्स। क्यों? सोचो जरा। मान लो नमक का प्राइस बीस परसेंट बढ़ गया, तो तुम्हें क्या लगता है इंडिया में बीस परसेंट लोग नमक खरीदना छोड़ देंगे? हाँ या ना का जवाब दो। अगर नमक का प्राइस बीस परसेंट बढ़ गया तो क्या इंडिया में बीस परसेंट लोग नमक खरीदना छोड़ देंगे? नहीं भाई, लोग <clears throat> थोड़ा सा कमी करेंगे, बहुत ज्यादा लोग नमक खरीदना नहीं छोड़ेंगे। वाई? बिकॉज नमक इज अ बेसिक नेसेसिटी। तो प्राइस तो तेजी से बढ़ा, लेकिन demand कम तेजी से नीचे गिरी। तो जितने भी नेसेसिटीज हैं वो इनइलास्टिक होंगे और जितने भी लग्जरी हैं वो क्या होंगे? इलास्टिक होंगे। गोल्ड हो गया, कार हो गया, ये सब रिलेटिवली इलास्टिक है। जैसे कि मेडिसिन्स, दवाइयां हो गई, नमक, वीट, डेयरी प्रोडक्ट्स, वेजिटेबल्स, ये सब हमारे लिए क्या हो गया? रिलेटिवली इन इलास्टिक demand. ठीक है, अब यहां पर मैं आप सबको दिखाती हूं <clears throat> इसका ग्राफ, ध्यान से देखिएगा, ये हिंदी में लिखा है, अब हिंदी वाले बच्चे पढ़ ले। अब यहां पर देखो, सबसे पहले हमारा प्राइस P1 था और हमारी demand Q1 थी, ठीक है, ओके। प्राइस जो है वो गिरा, सॉरी अब यहां पर मैं बैक पे चली गई, ये है, सॉरी सॉरी, ओके, यहां पर मैं दिखा रही थी, ये देखो ध्यान से, हमारा प्राइस जो है वो यहां पर तुम देखना, पहले क्या है, P1 है जिसमें हमारी demand जो है वो Q1 है, ठीक है। अब प्राइस घट के P2 हुआ तो हमारी demand बढ़ गई, लेकिन अब तुम यहां पर देखोगे तो P1 P2 का डिस्टेंस ज्यादा है और Q1 Q2 का डिस्टेंस कम है, यानी प्राइस में चेंज ज्यादा है और demand में चेंज कम है, और इसीलिए ये रिलेटिवली इनइलास्टिक है। यहां पर तुम देखोगे ध्यान से तो इस ग्राफ में तुम्हें दिखेगा कि प्राइस में चेंज कम है। तुम यहां देखोगे P1 P2 का डिस्टेंस कितना कम है और Q1 Q2 का डिस्टेंस ज्यादा है, यानी demand में चेंज ज्यादा है, प्राइस में चेंज कम है।
यहां पर तुम अगर ग्राफ देखोगे तो यहां पर ग्राफ हमें साफ साफ बता रहा है कि प्राइस में चेंज ज्यादा हो रहा है लेकिन demand में चेंज कम हो रहा है, और इसीलिए ये हमारे लिए रिलेटिवली इन इलास्टिक demand है। ठीक है, कूल। यहां तक किसी को डाउट है तो प्लीज पूछ लो। यहां तक कोई भी डाउट किसी भी स्टूडेंट को तो प्लीज पूछ लो। कोई डाउट? तो चार सिचुएशन हो गई। गुड गुड अदिति। चलो अब पांचवी और आखिरी सिचुएशन है, सिंपल है, that is known as unitary elastic demand. Unitary elastic demand में जितना प्राइस में चेंज होगा उतना ही demand में चेंज होगा। प्राइस और demand में चेंज क्या है? इक्वल है, यानी बराबर है। यानी when proportionate change in demand is same as the price, then it is known as unitary. और यूनिटरी, यूनिट मींस वन। यहां पर elasticity of demand हमेशा किसके बराबर है? यहां पर elasticity of demand हमेशा वन के बराबर होगा, हमेशा याद रखिएगा। और ये भी इमेजिनरी सिचुएशन है, देख लो ध्यान से। अब ये पूरा ग्राफ जब बन रहा है तो आप समझ पा रहे हो कि यहां पर P1 P2 is equal to Q1 Q2, और इसीलिए याद रखिएगा ये है यूनिटरी इलास्टिक demand. और इमेजिनरी इसलिए है क्योंकि इतना परफेक्ट कभी कुछ नहीं हो सकता, इतना परफेक्ट हो ही नहीं सकता। आपको लगता है 50% प्राइस में चेंज हुआ, 50 ही परसेंट demand में चेंज हुआ, कैसा हो सकता है? नहीं। और इसीलिए ये हमारे लिए क्या है? ये हमारे लिए इमेजिनरी सिचुएशन है। पांचों सिचुएशन समझ में आ गई? हाँ या ना का जवाब दो सारे के सारे स्टूडेंट्स, आई या नहीं? चलो तो एक बार पूछना तो बनता है तुम सबसे, ऐसे थोड़ी ना छोड़ूंगी। चलिए यहां पर इस एक्सरसाइज को आपको करना है। सबसे पहले ED is equals to infinite, कौन सी सिचुएशन है? फर्स्ट सिचुएशन ED infinite, कौन सी सिचुएशन है? आंसर दो जल्दी से गाइस। ED इनफाइनाइट किस सिचुएशन में होता है? हाँ जी सारे बच्चे आंसर दीजिए जल्दी से। अभी तक मेरे पास एक भी आंसर नहीं आया, बहुत गलत बात है क्योंकि बहुत डिटेल में आप सबने ये पढ़ा है। तो ED is equals to infinite कौन सी सिचुएशन है? परफेक्टली इलास्टिक demand. कौन सी सिचुएशन है? परफेक्टली इलास्टिक demand. और बिल्कुल सही कहा कुणाल, ये इमेजिनरी है, काल्पनिक है। ठीक है, Next, ED is equals to zero, कौन सी सिचुएशन है? हाँ जी गाइस, ईडी अगर जीरो के बराबर है तो कौन सी सिचुएशन है? ये है परफेक्टली इनइलास्टिक demand. ट्रू, बिल्कुल सही कहा। और ये भी क्या है? इमेजिनरी, ये भी क्या है? काल्पनिक स्थिति है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। Third, ED greater than one, one से बड़ा, इलास्टिसिटी ऑफ demand वन से बड़ा किसमें आएगा? इलास्टिसिटी ऑफ demand वन से बड़ी किसमें आएगी? Of course relatively elastic demand. और इसका एग्जाम्पल क्या बताया था मैंने? लग्जरी, जहां पर demand में चेंज ज्यादा है और प्राइस में चेंज कम है। ईडी लेस देन वन, वन से छोटा किसमें आएगा? रिलेटिवली इन इलास्टिक demand. यहाँ प्राइस में चेंज ज्यादा है, demand में चेंज कम है। एग्जाम्पल इज नेसेसिटीज, ठीक है। और ED is equals to one, unitary elastic demand, दोनों बराबर होंगे और इमेजिनरी है, ठीक है। डन, सॉरी यहां तक हो गया। चलो दो क्वेश्चंस और करवा दूं, चलो दो क्वेश्चंस और करवा देती हूँ, टॉपिक कंप्लीटली फिनिश हो जाएगा। चलिए आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का। When a price of a product falls by 10% and demand rises by 30%, यानी मांग 30% से बढ़ रहा है और प्राइस 10% से गिर रही है, इलास्टिसिटी कितनी होगी? इलास्टिसिटी कितनी होगी? चलिए आंसर दीजिए जल्दी से। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत easy question. Elasticity of demand का फॉर्मूला तुरंत लगाओ। इलास्टिसिटी ऑफ demand क्या होता है? Percentage change in demand upon percentage change in price. तो demand में चेंज है 30%, प्राइस में चेंज है 10%, 30 by 10, answer is 3। Kunal, Ali, Aditi, Vikas, इन्होंने एकदम सही आंसर दिया। The correct answer is 3। Cool, <coughs> बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत अच्छा आंसर दिया आप सबने। नेक्स्ट क्वेश्चन सिंपल है, देख लो। अगर प्राइस इलास्टिसिटी 1 के बराबर है तो वो क्या है? प्राइस इलास्टिसिटी 1 के बराबर है तो किसमें आएगा? अभी जस्ट पढ़ाया मैंने, जस्ट अभी पढ़ाया आप सबको। 1 के बराबर है प्राइस इलास्टिसिटी, किसमें आएगा? हाँ जी गाइस, One. तो that is unitary. Again the answer is B. Again the answer is B. As simple as that. अभी जस्ट मैंने ये सब चीजें आपको पढ़ाई है, सारी चीजें पढ़ाई है ना क्लियरली। चलो, तो ये थे आज के टॉपिक्स जो हमने कवर किए। Elasticity of demand कंप्लीट हो चुका है। अगर किसी ने आज की क्लास को ध्यान से पढ़ा है, आई होप सो एक भी क्वेश्चन इस टॉपिक से रिलेटेड आपके एग्जाम में नहीं छूटेगा, ठीक है। ओके, तो वेलकम है आज के economics के प्रैक्टिस सेशन में आप सबका। आज का economics का प्रैक्टिस सेशन आपका पर्टिकुलरली एक टॉपिक से रिलेटेड है, that is theory of consumer behaviour. And theory of consumer behaviour की थ्योरी ऑलरेडी मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, तो आज की क्लास में हम इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और हम बढ़ते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। Thank you so much for confirming, thank you so much. तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे लिए क्या है? A good may be inferior for one customer but normal to another. This depends upon. भाई एक गुड जो है अगर किसी एक कंज्यूमर के लिए नॉर्मल है लेकिन वो दूसरे कंज्यूमर के लिए इंफीरियर भी हो सकता है, तो नॉर्मल और इंफीरियर ये जो कस्टमर टू कस्टमर डिपेंड करता है, ये आखिरकार किस चीज पर बेस्ड है। And there are four options. पहला है ये इनकम पर बेस्ड है, दूसरा ये करेंसी की डिवैल्यूएशन पर बेस्ड है, ये मार्केट की सप्लाई पर बेस्ड है, या फिर ऑल ऑफ द अबव। हाँ जी, चलिए आंसर देना स्टार्ट करिए सारे के सारे स्टूडेंट। तो उत्कर्ष ने यहाँ पर मुझे आंसर देना स्टार्ट कर दिया है, that is all of the above. बाकी के स्टूडेंट्स क्या आंसर दे रहे हैं? हाँ जी, ओके। तो अभी तक बहुत सारे स्टूडेंट्स ने यहाँ पर बिल्कुल आंसर नहीं दिया है। तो मैंने आप सबको ये थ्योरी एक बार ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ कि एक गुड इंफीरियर और नॉर्मल हमेशा on the basis of the income of consumer define किया जाता है। कैसे? अगर मान लीजिए मेरी इनकम बढ़ रही है, अगर मेरी आय बढ़ रही है और मेरी इनकम बढ़ने के साथ साथ वो सारे प्रोडक्ट जिसके लिए मेरी demand बढ़ जाए, यानी मेरी इनकम बढ़ गई तो वो सारे प्रोडक्ट जिसके लिए मेरी demand बढ़ती है वो मेरे लिए क्या कहलाते हैं? वो मेरे लिए नॉर्मल गुड कहलाते हैं।
और वहीं पर मेरी इनकम बढ़ने के साथ साथ जितने भी प्रोडक्ट हैं जिनकी demand मार्केट में गिर जाती है, यानी इनकम बढ़ने के साथ अगर demand बढ़ गई that is normal good, income बढ़ने के साथ demand घट गई that is known as inferior good. तो हमेशा याद रखिएगा नॉर्मल और इंफीरियर डिपेंड किस चीज पर करता है, नॉर्मल और इंफीरियर जो है वो डिपेंड करता है हमेशा एक व्यक्ति की इनकम पर, याद रखिएगा, ठीक है, डन। तो इसका एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पर अगर देख सकते हैं, when there is an increase in the demand for goods, अगर किसी गुड्स की demand पर इंक्रीज हो रहा है तो वो हमारे लिए क्या है, वो हमारे लिए नॉर्मल गुड कहलाता है। और अगर किसी demand बढ़ने के साथ साथ, यहाँ पर लिखा है when there is an increase in the demand, demand बढ़ रहा है, क्यों? क्योंकि इनकम घट रही है, यानी इनवर्स रिलेशन है, तो वो हमारे लिए क्या होगा, इंफीरियर गुड कहलाएगा। डन है, यहां तक सबको समझ में आ गया, हाँ या ना? ओके, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम शिफ्ट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे लिए क्या है, law of demand shows relationship between, law of demand आखिरकार किसके और किसके बीच में रिलेशन शो करता है? चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है price and supply of goods, दूसरा ऑप्शन है price and income of commodity, तीसरा ऑप्शन है price and quantity of goods, और चौथा ऑप्शन है income and quantity of demand. Law of demand आखिरकार किसके और किसके बीच में रिलेशनशिप शो करता है? Again a very simple topic, law of demand से रिलेटेड मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चन थ्योरी आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। तो law of demand आखिरकार किससे और किससे रिलेटेड है या किसके और किसके बीच का रिलेशन बताता है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? हाँ जी स्टूडेंट्स, ओके, अभी तक यहाँ पर किसी का भी आंसर आना स्टार्ट नहीं हुआ है। Law of demand आखिरकार किसके और किसके बीच का रिलेशन बताता है? तो अगर हम इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की बात करते हैं तो law of demand हमेशा याद रखिएगा प्राइस और क्वांटिटी ऑफ गुड्स के बीच में रिलेशनशिप बताता है। हमेशा ये एक बायर के नज़रिए से बात होती है। सबसे पहली इंपॉर्टेंट पॉइंट कि खरीदने वाला क्या सोच रहा है, दूसरा हमेशा प्राइस का असर क्वांटिटी डिमांड पर किस तरीके से पड़ रहा है, इसे हम क्या कहते हैं, law of demand. And the main point, law of demand का सबसे अहम पॉइंट क्या है, अगर किसी प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता है तो उसकी क्वांटिटी डिमांड क्या हो जाती है, कम हो जाती है। यानी there is always an inverse relationship between price and quantity demand. यानी कीमत बढ़ेगी तो मांग क्या हो जाएगी, कम, और कीमत कम होगी तो मांग अपने आप क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, यानी इंक्रीज कर जाएगी। ठीक है, और law of demand को देने का काम किसने किया? अगर हम बात करते हैं law of demand को किसने एक्सप्लेन करने का काम किया, हमेशा याद रखना एल्फ्रेड मार्शल। ये कुछ क्वेश्चन हैं जो कि आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। हमेशा law of demand को एक्सप्लेन करने का काम किसने किया, Alfred Marshall. There is always an inverse relationship, यानी हमेशा उल्टा संबंध होता है कीमत और मांग के बीच में। थर्ड पॉइंट इज प्राइस का असर डिमांड पर शो करता है, यानी price is the independent factor और डिमांड हमेशा किस चीज पर डिपेंड होगी, प्राइस पर। तो यानी प्राइस का असर डिमांड पर किस तरीके से पड़ रहा है, that is known as law of demand for all of. ठीक है, डन है, यहां तक किसी को कोई डाउट? हाँ जी गाइस, डन, ओके परफेक्ट। चलो नेक्स्ट हमारे लिए क्या है, law of demand एक्सप्लेनेशन यहाँ पर पूरा डिटेल में ऑलरेडी दिया हुआ है जो मैंने आपको बताया। एल्फ्रेड मार्शल के द्वारा एक्सप्लेन किया गया है प्राइस और क्वांटिटी डिमांड के बीच का रिलेशनशिप है। अगर प्राइस बढ़ता है किसी प्रोडक्ट का तो डिमांड क्या हो जाएगी, घट जाएगी, एंड वाइस वर्सा। डन है, चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्यान से क्वेश्चन देखिएगा और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिएगा। When there is a fall of demand for a product, यानी अगर कोई प्रोडक्ट के डिमांड गिर रही है, क्यों? क्योंकि प्राइस बढ़ रहा है, यानी प्राइस बढ़ने के कारण अगर डिमांड गिर रही है तो Demand Curve में शिफ्टिंग या मूवमेंट में से क्या होगा? अगर शिफ्टिंग और मूवमेंट की क्लास आपको याद है तो ये क्वेश्चन आप आसानी से कर सकते हैं। यानी Demand Curve उसी के अलोंग अपवर्ड मूव करेगा, Demand Curve उसी के अलोंग डाउनवर्ड मूव करेगा, Demand Curve लेफ्टवर्ड मूव करेगा या फिर Demand Curve राइटवर्ड मूव करेगा। हाँ जी स्टूडेंट, आंसर देना स्टार्ट करो जल्दी से। हाँ जी स्टूडेंट्स।
अभी तक किसी स्टूडेंट ने आंसर नहीं दिया है। अगर demand जो है वो घट रहा है, क्यों? क्योंकि प्राइस बढ़ रहा है। हम बनाकर चेक कर सकते हैं यहाँ पर। देखो, अगर हम law of demand की बात करते हैं तो प्राइस क्योंकि इंडिपेंडेंट फैक्टर है तो प्राइस यहाँ पर शो होगा एक्स एक्सिस पर, और quantity demanded because it is dependent on price, तो ये कहाँ पर शो होता है? ये हमेशा जो है इस एक्सिस यानी एक्स एक्सिस पर आपका क्वांटिटी डिमांडेड और प्राइस आपका वाई एक्सिस पे शो होगा। ठीक है, ओके। अब ध्यान से सुनिएगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हम मान लेते हैं कि हमारा प्राइस जो है वो क्या है, प्राइस जो है P1 है, जिसके कारण हमारी demand जो है वो D1, यानी प्राइस यहाँ पर P1 है जिसके कारण हमारे लिए demand क्या है यहाँ पर D1। ठीक है, हुआ ये कि हमारे लिए प्राइस बढ़ गया, प्राइस बढ़कर मानो P2 हो गया, जिसके कारण हमारे लिए demand घटकर हो गई D2। यानी पहले हमारे पास पॉइंट था A, अब है पॉइंट B। यानी अगर हम Demand Curve की बात करते हैं तो यहाँ पर तुम मूवमेंट देखोगे तो ये कैसा मूव हो रहा है, ये अपवर्ड मूव कर रहा है। तो याद रखिएगा, अगर हमारा प्राइस का असर demand में पड़ रहा है, यानी अगर प्राइस की वजह से demand बढ़ रही है या घट रही है, तो हमेशा Demand Curve उसी के अलोंग मूव करेगा। यानी यहाँ पर तुम देख रहे हो Demand Curve की शिफ्टिंग नहीं हो रही है, यानी ये लेफ्टवर्ड या राइटवर्ड शिफ्ट नहीं कर रहा है, Demand Curve उसी के अलोंग मूव कर रहा है। यानी पॉइंट ए से बी गया, और इसे हमने क्या कहा, इसे हमने कहा Contraction. जब demand घटे ना, demand घटने को हम Contraction कहते हैं, एंड Contraction के समय पर हमेशा Demand Curve कैसा जाएगा, अपवर्ड मूव करेगा। तो अगर हम इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की बात करते हैं तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है अपवर्ड। हमेशा Demand Curve कैसे मूव करेगा, अपवर्ड मूव करेगा। डन है, यस और नो? हाँ जी स्टूडेंट, डन।
ओके, बढ़िया भाई, please like and share the video guys. Okay चलो नेक्स्ट हम बढ़ते हैं आगे। अब यहाँ पर अगर तुम देख सकते हो तो ये प्रॉपरली आपका विथ एक्सप्लेनेशन कर्व यहाँ पर बना हुआ है, जो कि ऑलरेडी मैं आपको समझा चुकी हूँ। अगर तुम यहाँ पर देखोगे तो सेम चीज मैंने समझाई, ठीक है। यहाँ प्राइस शो है, यहाँ क्वांटिटी शो है, ठीक है। ओके, अब यहाँ पर तुम देखो प्राइस हमारा P1 था और Demand हमारी D1 थी, थी ना। ओके, अब हुआ क्या, हमारा प्राइस बढ़कर P2 हुआ, जिसके कारण Demand घटकर हमारे लिए क्या हो गई, D2। अब ये क्या हो गया, मूव कर गया अप, और इसी को हमने क्या कहा, Contraction, ठीक है, डन है। ओके परफेक्ट। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। टी और कॉफी सब्स्टिट्यूट है, यानी टी के बदले हम कॉफी इस्तेमाल करते हैं और कॉफी के बदले हम क्या इस्तेमाल करते हैं गाइस, टी इस्तेमाल करते हैं। तो टी और कॉफी हमारे लिए क्या है, सब्स्टिट्यूट है। अगर टी का प्राइस गिरता है, मैंने क्वेश्चन पूछा अगर चाय का प्राइस गिरता है तो इससे असर क्या होगा, Rise in the demand for tea, यानी अगर चाय का प्राइस गिरेगा तो टी की Demand यानी चाय की Demand बढ़ जाएगी। दूसरा, चाय की Demand घट जाएगी। तीसरा, कॉफ़ी की Demand घट जाएगी। या चौथा, कॉफ़ी की Demand बढ़ जाएगी। करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है, बहुत इजी क्वेश्चन है, दिमाग लगा के आसानी से आप इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दे सकते हो। हाँ जी, चलिए आंसर देना स्टार्ट करिए। गुड इवनिंग एवरीवन। चलो जल्दी से, अगर क्या हुआ, अगर टी और कॉफी सब्स्टिट्यूट हैं तो चाय का प्राइस गिरा, इसके वजह से असर क्या होगा? सिंपल सी बात है, सबसे पहले तो law of demand अप्लाई करो। सब्स्टिट्यूट का फंक्शन लगाने से पहले law of demand अप्लाई करो। अगर चाय का प्राइस गिर गया तो बताओ चाय की Demand क्या हो जाएगी? भाई चाय की कीमत गिर गई है तो ऑब्वियसली चाय की Demand क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। बढ़ जाएगी या नहीं बढ़ जाएगी? बिल्कुल। अच्छा, अगर चाय की Demand बढ़ रही है, यानी पहला तो ऑप्शन सही आ गया कि टी की Demand क्या हो रही है, बढ़ रही है। अगर चाय की Demand बढ़ रही है और चाय के बदले में लोग इस्तेमाल करते हैं कॉफ़ी, चाय के बदले में लोग इस्तेमाल करते हैं कॉफ़ी, तो कॉफ़ी की Demand क्या हो जाएगी, गिर जाएगी, क्योंकि ज़्यादा लोग इधर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, चाय की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। तो पहला ऑप्शन सही है, यानी टी की Demand बढ़ जाएगी। दूसरा, टी की Demand बढ़ेगी तो इसका सब्सटीट्यूट इफेक्ट क्या होगा कि कॉफ़ी की Demand मार्केट में क्या हो जाएगी, गिर जाएगी। यानी first and third is the correct statement. पहला और तीसरा क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? अगर हम इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की बात करते हैं तो both first and third is the correct statement. अब यहाँ पर अगर तुम देखोगे तो तुम्हें समझ में आ जाएगा। ध्यान से देखिएगा, अगर चाय का प्राइस गिरा, सिंपल लिखा है पूरा सॉल्यूशन, अगर चाय का प्राइस गिरा तो Demand टी की क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, because of the law of demand. अब लोग चाय ज़्यादा Demand कर रहे हैं तो इसका सब्सटीट्यूशन इफेक्ट क्या होगा कि कॉफ़ी की Demand मार्केट में क्या हो जाएगी, घट जाएगी। ठीक है, डन है, सिंपल इजी, ओके। चलो नेक्स्ट आपके लिए क्या है, ध्यान से देखिएगा, फिर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिएगा। When the demand of a product increases due to increase in the income, again is a very good question related to movement and shifting in demand curve. तो Demand Curve क्या होगा, क्या कहा गया है, अगर किसी प्रोडक्ट में Demand बढ़ रही है, क्यों बढ़ रही है, क्योंकि इनकम बढ़ रही है। मैंने यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है इनकम बढ़ने के कारण Demand बढ़ रही है, तो बताओ Demand Curve क्या होगा, Demand Curve शिफ्ट करेगा या फिर Demand Curve मूव करेगा। चलो आंसर देना स्टार्ट करो सारे के सारे स्टूडेंट। हाँ जी, ओके, यहाँ Demand Curve क्या होगा, ये आंसर आपको बताना है। पहले मैं यहाँ पर अगर बनाकर तुमको दिखा दूंगी, एक्सप्लेनेशन में भी आपको ऐसे दिख जाएगा बना हुआ। यहाँ पर देखते हैं हम, चलो अब देखो ध्यान से, यहाँ है क्वांटिटी Demand, यहाँ है प्राइस। प्राइस का तो कोई चेंज हो ही नहीं रहा है ना भाई, Demand है, मान लो यहाँ प्राइस था जिसमें हमारी Demand थी।
प्राइस में कोई चेंज नहीं हो रहा है, क्योंकि बताया जा रहा है इनकम के कारण demand बढ़ रही है। तो demand हम बढ़ती हुई दिखा देंगे, demand हमारी बढ़ रही है, demand शिफ्ट हो गई और प्राइस रिमेन सेम। तो अगर आप देखोगे तो इससे Demand Curve किधर की तरफ मूव हो जाएगा, राइटवर्ड मूव हो जाएगा। किधर की तरफ मूव हो जाएगा, राइटवर्ड मूव हो जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, अक्सर प्राइस का असर जब demand में पड़ता है तो Demand Curve या तो एक्सटेंड करता है या कॉन्ट्रैक्ट, माने उसी के अलोंग अपवर्ड मूव करेगा या उसी के अलोंग डाउनवर्ड मूव करेगा। लेकिन अगर प्राइस अपनी जगह स्थिर है यानी कांस्टेंट है, जैसा कि यहाँ देख रहे हो, लेकिन फिर भी, लेकिन फिर भी हमारी demand बढ़ रही है। अब उसके लिए फैक्टर कोई भी हो सकता है। इस क्वेश्चन में फैक्टर दिया कि इनकम के बढ़ने के कारण हमारी demand जो है वो बढ़ रही है। तो demand बढ़ रही है, प्राइस अपनी जगह कांस्टेंट है, demand बढ़ रही है। तो हमेशा जब यहाँ पर इस तरीके का क्वेश्चन आए, हमेशा याद रखना Demand Curve क्या करेगा, शिफ्ट करेगा। और इधर किधर की तरफ शिफ्ट कर रहा है, राइट की तरफ शिफ्ट कर रहा है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? अगर हम इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर की बात करते हैं तो वो है राइटवर्ड शिफ्ट। डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया हुआ है, अगर तुम देखोगे, ये देखो प्राइस साठ रुपए ही है, लेकिन फिर भी हमारी demand 500 से 600 हो गई, यानी हमारा Demand Curve राइटवर्ड मूव कर गया। Rightward move at the same price, किसी भी एक्सटर्नल फैक्टर के कारण, फॉर एग्जांपल इनकम बढ़ने के कारण, तो हमेशा क्या हुआ, राइटवर्ड मूव कर गया। डन, बढ़िया। चलो नेक्स्ट हमारे लिए क्या है, ध्यान से देखिएगा। Which of the following pairs are correctly matched. अब यहाँ पर पेयर्स आए नहीं है, अभी तक लोड नहीं हो पाए। Okay, which of the following pairs are correctly matched. अब यहाँ पर एक्चुअली में क्वेश्चन था क्या, यहाँ पर चार तरीके के गुड्स दिए हुए थे, ठीक है, आया नहीं है लेकिन कोई बात नहीं, चार तरीके के गुड्स दिए हुए थे, ठीक है। जैसे कि अब मुझे एग्जैक्टली क्वेश्चन तो नहीं याद है, लेकिन एक दिया था कंज्यूमर गुड, एक दिया था सेमी ड्यूरेबल कंज्यूमर गुड, एक था फाइनल गुड, ठीक है, और इसी के आगे यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए थे। अब खैर क्योंकि यहाँ पर हमारे लिए क्वेश्चन ही पूरा नहीं डाउनलोड हो पाया तो हम इसे शिफ्ट करते हैं और आगे के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम स्क्रीन पर देखते हैं। ये वाला क्वेश्चन हम स्किप करते हैं, ठीक है, डन है, ओके। चलो, a demand curve which is parallel to horizontal axis showing quantity, यानी क्या कहा गया है, एक demand कर्व जो कि पैरेलल है हॉरिजॉन्टल एक्सिस के, जहां पर क्वांटिटी शो हो रही है, उसमें प्राइस इलास्टिसिटी किसके बराबर होगी। हाँ जी गाइस, चलिए, एक demand कर्व, सिंपल सी बात है, कहा गया है पैरेलल शो हो रहा है, एक demand कर्व पैरेलल शो हो रहा है, क्वांटिटी जिस एक्सिस पे आप क्वांटिटी शो कर रहे हैं उसके पैरेलल शो हो रहा है, यानी हॉरिजॉन्टल एक्सिस बन रही है। तो यहाँ पर हमेशा प्राइस इलास्टिसिटी किसके बराबर होगी, अगर मैं यहाँ पर तुम लोगों को बता दूं तो ये ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा, ये है क्वांटिटी demand और ये है प्राइस, और यहाँ पर है आपके लिए demand कर्व, दोनों पैरेलल शो कर रहे हैं। यहाँ आपको बताना है elasticity of demand किसके बराबर होगी, horizontal axis elasticity of demand आखिरकार किसके बराबर होगी। ओके, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है भाई, यहाँ पर हमेशा याद रखिएगा elasticity of demand जो है वो इनफाइनाइट यानी असीमित के बराबर होगी। Infinite elasticity of demand means price इतना माइनर सा चेंज हो रहा है कि आम जिंदगी में इस माइनर से चेंज को हम अप्रॉक्सीमेटली जीरो के बराबर कंसिडर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कोई प्रोडक्ट पाँच सौ रुपये का है और उसमें माइनर सा चेंज एक दो रुपये बढ़ा दो, बहुत माइनर सा चेंज है, इतना माइनर सा चेंज होने के बावजूद भी अगर उसकी demand इतना मेजर तरीके से चेंज हो जाए कि आप इमेजिन ना कर सके, यानी a very very little change in the price leads to infinite change in the demand, यानी मांग में इनफाइनाइट चेंज है लेकिन प्राइस में हल्का सा चेंज है। तो इसे हम क्या कहेंगे, इससे हम कहेंगे परफेक्टली इलास्टिक demand. और परफेक्टली इलास्टिक demand में हमेशा elasticity of demand इनफाइनाइट के बराबर होती है एंड द ग्राफ हमेशा हॉरिजॉन्टल लाइन में रिप्रेजेंट होता है, जैसा कि यहाँ पर दिखाया गया है। अगर तुम सोल्यूशन देखोगे तो ये है।
When there is a small change in the price leads to an infinite change in the demand. यही बताया था मैंने। इस केस में हमेशा परफेक्टली इलास्टिक होता है, ईडी इनफाइनाइट होता है और ग्राफ हमेशा कैसा बनेगा ये, ठीक है, ये है ग्राफ। डन डन है गाइस, गुड। चलो next, a perfectly inelastic demand is equal to, एक परफेक्टली इनइलास्टिक demand आखिरकार किसके बराबर होता है? चलिए आंसर देना स्टार्ट करिए। A perfectly inelastic demand हमेशा किसके बराबर होगा? परफेक्टली इनइलास्टिक demand 1 के बराबर है, परफेक्टली इनइलास्टिक demand इनफाइनाइट के बराबर है, परफेक्टली इनइलास्टिक demand 0 के बराबर है, या perfectly inelastic demand greater than 1 के बराबर है। There are 5 situation of elasticity of demand, मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ा दिया है। 5 situation, perfectly elastic, perfectly inelastic, relatively elastic, relatively inelastic and unitary elastic demand. These are the 5 situation of elasticity of demand. इसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है क्या अगर परफेक्टली इनइलास्टिक demand है तो यहाँ इलास्टिसिटी किसके बराबर होगी? 1 है, इनफाइनाइट है, 0 है या ग्रेटर देन 1 है? हाँ जी गाइस बोलो। ओके, तो अब यहाँ पर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? यहाँ पर हमारा इनफाइनाइट नहीं होगा, यहाँ पर हमारा 0 होगा। परफेक्टली इनइलास्टिक demand क्या होता है, ध्यान से। अगर लगातार प्राइसेस में चेंज हो रहे हैं, लगातार कीमतें बदल रही हैं, लेकिन उसके बावजूद भी demand पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, यानी परफेक्टली इनइलास्टिक demand क्या है? When there is no change, यानी कोई चेंज है ही नहीं demand में, प्राइस में चेंज होने के बावजूद भी, यानी कीमत मान लो 100 से 200 हो गई, 200 से 500 हो गई, 500 से 1000 हो गई, हम लगातार कीमतें बढ़ा रहे हैं, लेकिन demand वहीं पर कांस्टेंट है, demand वहीं पर स्थिर है, ना प्राइस बढ़ने से demand घट रही है और ना प्राइस घटने से demand बढ़ रही है, उसे हम कहेंगे परफेक्टली इनइलास्टिक demand. यहाँ देखोगे लगातार हमारा प्राइस गिर रहा है, P1 से P2 हुआ, P2 से P3, लगातार प्राइस गिर रहा है, लेकिन प्राइस गिरने के बावजूद भी demand अपनी जगह स्थिर है, demand डी में ही कांस्टेंट है। पी वन में भी डी है, पी टू में भी डी है, पी थ्री में भी डी है। Then it is known as perfectly inelastic demand. हमेशा इलास्टिसिटी किसके बराबर होगी? जीरो के बराबर। डन, गुड। चलो next question, which of the following is not an assumption of law of demand? इसमें से क्या चीज law of demand का assumption नहीं है? पहला, there is, there are no change in the taste and preference of the consumer, यानी कंज्यूमर के टेस्ट और प्रेफरेंस पर किसी तरीके का कोई भी चेंज नहीं है। इनकम पर चेंज नहीं है, यानी income of the consumer remain constant. Third, consumer demonstration effect से इफेक्टेड हो रहा है, यानी कंज्यूमर पर असर पड़ रहा है। और चौथा, सब्सटीट्यूट गुड के प्राइस चेंज होने से भी कंज्यूमर पर कोई भी चेंज नहीं शो हो रहा। तो इसमें से आपको law of demand का क्या नहीं लगता, आपको क्या लगता है कि law of demand का अजम्पशन क्या नहीं है? हाँ जी guys, okay, law of demand तीन चीजें बताई थी ना। पहला अल्फ्रेड मार्शल के द्वारा दिया गया, दूसरा बताया था प्राइस का असर क्वांटिटी demand पर शो होता है, और तीसरा बताया गया कि इनवर्स रिलेशनशिप होता है प्राइस और क्वांटिटी demand के बीच में। यही तीन चीज बताई थी ना आप सबको मैंने। चौथी चीज सुनो, law of demand की चौथी चीज कहती है प्राइस के अलावा जितने फैक्टर्स हमारे demand पर असर डाल रहे हैं हमें उन्हें कांस्टेंट मानना, and that is known as ceteris paribus. Ceteris paribus यानी प्राइस के अलावा जितने भी अदर फैक्टर्स हैं उन फैक्टर्स को हमें क्या मानना है? कांस्टेंट, यानी स्थिर, यानी रुका हुआ। यानी अगर प्राइस का असर demand पर शो हो रहा है वहीं पर इनकम कांस्टेंट रहेगी, टेस्ट एंड प्रेफरेंस कांस्टेंट रहेगा, यानी taste and preference, income, substitute goods, किसी भी अदर फैक्टर्स का कंज्यूमर के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। ठीक है, ये होते हैं law of demand के अजम्पशन। यानी first point is the assumption of law of demand.
Second point is the assumption of law of demand. D, fourth point is the assumption of law of demand. जो थर्ड पॉइंट दिया गया है ना, थर्ड पॉइंट पे ये कहा गया है कंज्यूमर क्या हो रहा है, डिमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट से इफेक्टेड हो रहा है, यानी यहाँ पर उसके ऊपर असर पड़ रहा है। तो भाई ये सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, because C is not the assumption of law of demand. ठीक है, ओके, चलो नेक्स्ट हमारे लिए क्वेश्चन क्या है। अब यहाँ पर assumption of law of demand के सॉल्यूशंस लिखे हुए हैं कि भाई प्राइस रिलेटेड गुड्स का क्या रहेगा, कांस्टेंट, इनकम क्या रहेगा, कांस्टेंट, टेस्ट एंड प्रेफरेंस क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। टेस्ट एंड प्रेफरेंस भी कांस्टेंट है, इनकम भी कांस्टेंट है, प्राइस भी कांस्टेंट है, यानी सारे अदर फैक्टर से कंज्यूमर के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, ओके, चलो next, a demand curve will not shift. Easy question है, मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, यही इसी सेक्शन में मैंने आंसर दिया है सी, और आंसर देना स्टार्ट करो। एक Demand Curve कब शिफ्ट नहीं होगा, and there are four options. पहला, जब सिर्फ इनकम बदलेगी, जब प्राइस सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट का चेंज होगा, जब एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर में चेंजेस होंगे, या सिर्फ कमोडिटी के प्राइस में चेंज होगा। अब ये क्वेश्चन तुम लोग बता सकते हो इसलिए क्योंकि ऐसे ही रिलेटेड मैंने अभी आपसे क्वेश्चन पूछा था। एक Demand Curve कब शिफ्ट नहीं होगा? हाँ जी बोलो, एक Demand Curve कब शिफ्ट नहीं होगा? क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है। ओके, तो याद करो मैंने आपको बताया था there is a shifting in demand curve, there is a movement in demand curve. Movement कब होता है? जब प्राइस चेंज होता है और बाकी फैक्टर्स कांस्टेंट रहते हैं, यानी Demand Curve उसी के अलोंग मूव करेगा, या तो अपवर्ड जाएगा या डाउनवर्ड जाएगा। शिफ्ट कब होगा? जब इनकम, टेस्ट, क्लाइमेट, फैशन, इन सब चीज़ों का Demand पर असर पड़ता है और प्राइस कांस्टेंट रहेगा। यानी क्वेश्चन लिखा हुआ है कि भाई एक Demand Curve कब शिफ्ट नहीं होगा? जब शिफ्ट नहीं होगा जब अदर फैक्टर्स जो हैं वो क्या होंगे, वो जो है कांस्टेंट रहेंगे। ठीक है, तो शिफ्ट होगा जब इनकम चेंज होगी, यानी ए, बी और सी इसमें शिफ्टिंग होगी।
डी में शिफ्टिंग नहीं होगी, डी में मूवमेंट्स होंगे। यहाँ पर Demand Curve या तो अपवर्ड जाएगा या फिर यहाँ पर Demand Curve डाउनवर्ड जाएगा, ठीक है। यानी यहाँ पर दो चीजें होती हैं, Demand Curve अपवर्ड मूव करेगा या फिर Demand Curve डाउनवर्ड मूव करेगा। क्यों? क्योंकि प्राइस चेंज हो रहा है। शिफ्ट नहीं होगा क्योंकि यहाँ मूवमेंट्स होंगी। शिफ्ट कब होगा? जब इनकम बदलेगी, जब सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट का प्राइस बदलेगा, यानी अदर फैक्टर्स के कारण जब प्राइस पर असर यानी Demand पर असर पड़ेगा तो Demand Curve क्या होगा? Demand Curve राइटवर्ड और लेफ्टवर्ड मूव या शिफ्ट कर सकता है, शिफ्ट करेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? अगर हम इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की बात करते हैं तो D is the correct answer. अब यहाँ पर तुम देखोगे तो मैंने आप सबको दिखा दिया है भाई, अगर price of a commodity change होगा तो Demand Curve उसी सेम Demand Curve के अकॉर्डिंग मूव करेगा। अगर तुम देखोगे यहाँ Contraction हो रहा है और यहाँ पर Extension हो रहा है, अपवर्ड जा रहा है और डाउनवर्ड जा रहा है, ठीक है। शिफ्टिंग कब होगी? शिफ्टिंग तब होगी जब एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर, क्लाइमेट या फिर प्राइस ऑफ सब्स्टिट्यूट या फिर फैशन, इनकी वजह से Demand पर असर पड़ता है, ठीक है। ओके, चलो बढ़िया। Next, which of the following are consumer semi durable product? इसमें से कौन सा कंज्यूमर सेमी ड्यूरेबल प्रोडक्ट है? हाँ जी स्टूडेंट्स, आंसर देना स्टार्ट करो जल्दी से। इसमें से कौन सा कंज्यूमर सेमी ड्यूरेबल प्रोडक्ट है? सेमी ड्यूरेबल समझते हो? जो ना तो तुरंत खराब हो जाए, ना तो बहुत लंबे टाइम के लिए हो, यानी ऐसा ना हो कि आज जैसे मिल्क होता है ना, दूध आज खरीदोगे तो चांसेस आर कि एक दो दिन के अंदर कंज्यूम करो वरना खराब हो जाएगा, है ना। तो दैट इज नॉन ड्यूरेबल, यानी जो बिल्कुल भी लास्ट नहीं करता। अच्छा, अगर तुमने वॉशिंग मशीन खरीदी, washing machine is a durable product, why? क्योंकि भाई खरीदी है, पाँच छः साल या दस साल तो आराम से चल जाएगी, है ना। And what is semi durable? Semi durable जैसे कि wheat, rice, food grain, these are semi durable. Why? Because ये एक दो दिन के अंदर भी नहीं खराब होते, ये पाँच छः साल भी नहीं चलते, ठीक है। तो car and television sets, these are durable.
Milk and milk product, these are non durable. Food grains and other food product, these are semi durable. Electric appliances जैसे फैंस और इलेक्ट्रिक आयरन्स, तो ये क्या है? ये ड्यूरेबल है। तो इस क्वेश्चन का हमारे लिए करेक्ट आंसर क्या है? सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। ठीक है, डन है। ओके, चलो, तो ये थे आपके आज के क्लास के कुछ क्वेश्चंस जो कि मैंने आप सबको डिस्कस करवाए। उम्मीद करती हूँ कि ये क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। These all are related with the theory of consumer behaviour, जो कि ऑलरेडी टॉपिक मैं आपको काफ़ी डिटेल में पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, ऐसा कि आप सबने लास्ट क्लास अटेंड करी थी जो कि theory of consumer behaviour के ऊपर थी और उसी के मैंने प्रैक्टिस क्वेश्चंस करवाए थे। आज की क्लास में अगेन मैं उसी से रिलेटेड प्रैक्टिस क्वेश्चन आप सबको कराने वाली हूँ और कुछ क्वेश्चंस हम देखते हैं ताकि एक बार हम इस पूरे के पूरे सेशन या पूरे के पूरे टॉपिक को अच्छी तरीके से समझ सकें। ठीक है, hello everyone, good evening everyone, good evening guys. चलिए स्टार्ट करें। हाँ जी, स्टार्ट किया जाए। ओके, चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारे लिए क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन ध्यान से पर देखिए। If elasticity of demand is 0.5, यानी क्या दिया हुआ है? Elasticity of demand 0.5 दिया हुआ है, तो बताओ वो आखिरकार इसमें से किसके अंडर आता है? देयर आर फोर ऑप्शन। पहला है परफेक्टली इलास्टिक डिमांड, दूसरा है इन इलास्टिक डिमांड, तीसरा है रिलेटिवली इलास्टिक डिमांड और चौथा है रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड। ठीक है, हाँ जी, चलिए आंसर देना स्टार्ट करिए सारे के सारे स्टूडेंट। अगर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड 0.5 है तो वो आखिरकार इसमें से किसके अंदर आता है? ओके, वॉइस जो है वो थोड़ी सी स्लो है भाई, यहाँ पर मेरे पास कमेंट एक आ चुका है, तो एक बार चेक कर लिया जाए सारे के सारे कि वॉइस वगैरह ठीक है। ओके, चलो, तो अगर हम इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की बात करते हैं, सबसे पहली चीज 0.5, 0.5 यानी it is less than 1। अगर elasticity of demand वन से छोटी होती लेकिन ज़ीरो से बड़ी होती है तो वो हमेशा रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड में आती है। रिलेटिवली इन इलास्टिक डिमांड हमसे कहता है जहां पर परसेंटेज चेंज इन प्राइस ज़्यादा होता है और परसेंटेज चेंज इन डिमांड क्या होता है, कम होता है। Elasticity of demand का मैंने फॉर्मूला बताया था, percentage change in demand upon percentage change in price, ठीक है। अब यहां पर अगर देखोगे ये हमेशा बड़ा है, डिनोमिनेटर हमेशा बड़ा है और न्यूमरेटर हमेशा छोटा है। फॉर एग्जाम्पल ऊपर फाइव है, नीचे टेन है। आंसर हमेशा कैसा आएगा? आंसर हमेशा वन से छोटा आएगा। हमेशा याद रखिएगा, अगर elasticity of demand is always less than one, जैसे कि यहाँ पर दिया है it is zero point five, then it comes under relatively inelastic demand. Relatively inelastic demand हमेशा नेसेसिटीज प्रोडक्ट होते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हम कर लेते हैं, फिर मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ, ठीक है। अब अगर हम नेसेसिटीज प्रोडक्ट की बात करते हैं, ये है हमारे लिए कुछ नेसेसिटीज प्रोडक्ट, जैसे कि वीट हो गया, जैसे कि हमारे लिए राइस हो गया, ये हमारे लिए क्या है, नेसेसिटीज प्रोडक्ट। नेसेसिटीज प्रोडक्ट में हमेशा याद रखिएगा प्राइस में चेंज जो है वो हमेशा ज़्यादा होता है और डिमांड में चेंज कम होता है। कैसे भाई? फॉर एग्जाम्पल मान लो कोई एक नेसेसिटी है, इसकी कीमत पचास प्रतिशत फिफ्टी परसेंट बढ़ गई, तो डिमांड क्या हो जाएगी? डिमांड गिरेगी, लेकिन जितनी तेजी से प्राइस बढ़ा है उतनी तेजी से डिमांड नीचे नहीं गिरेगी। क्यों? वाई? बिकॉज यहाँ पर ये हमारी नेसेसिटी है भाई। पचास परसेंट इंडिया में लोग राइस खरीदना नहीं छोड़ देंगे अगर राइस की कीमत पचास परसेंट बढ़ गई। कीमतों में चेंज जरूर आएगा, डिमांड में भी चेंज आएगा, लेकिन कीमतों के कंपैरिजन डिमांड में कम चेंज आएगा। एंड दैट्स वाई हमेशा याद रखिएगा wheat, rice, pulses, medicine, salt, ये सब रिलेटिवली इनइलास्टिक है। यहाँ पर हमेशा वन से छोटी होती है इलास्टिसिटी। डन, कंप्लीट, हाँ या ना गाइस? यहाँ तक समझ में आ गया? ओके, चलिए moving to next question. Next question हमारे लिए क्या है? Movement along the same demand curve is known as, यानी अगर हम सेम Demand Curve के अलोंग मूव कर रहे हैं, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर बना के दिखा देती हूँ। ये Demand Curve है, इसी के अलोंग हम मूव कर रहे हैं, तो बताओ इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम extension and contraction of demand कहते हैं, इन्हें हम increase and decrease of demand कहते हैं, इसे हम Contraction ऑफ सप्लाई कहते हैं, या फिर इसे हम इंक्रीज ऑफ सप्लाई कहते हैं। बहुत इजी क्वेश्चन है, सारे के सारे स्टूडेंट ध्यान से क्वेश्चन देखकर आप इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दे सकते हो। जैसा कि मैं यहाँ पर देख रही हूँ अभी तक एक बच्चे ने आंसर नहीं किया है। हाँ जी, आंसर देना स्टार्ट करो गाइस सारे के सारे स्टूडेंट। अगर सेम Demand Curve के अलोंग मूवमेंट हो रही है तो इसे हम क्या कहते हैं? सेम Demand Curve के अलोंग जो मूवमेंट होती है इसे हम extension and contraction of demand कहते हैं। Extension यानी व्हाट? यानी प्राइस कम होने की वजह से Demand बढ़ जाएगी, इसे हम क्या कहेंगे? Extension कहेंगे। यहाँ पर Demand Curve डाउनवर्ड मूव करता है उसी के अलोंग, ठीक है। Next, what is contraction? Contraction यानी प्राइस बढ़ने से Demand कम होती है, ठीक है, और इसमें Demand Curve अपवर्ड मूव करता है, ठीक है। तो ये जो है दैट इज अपवर्ड मूविंग है, तो इसे हमने क्या कहा? Contraction. और ये जो है डाउनवर्ड मूविंग जो है इसे हमने क्या कहा? इसे हमने कहा Extension, ठीक है। तो यहाँ पर मूवमेंट क्या है? Along the same demand curve है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर मैं तुम लोगों को इसके ग्राफ दिखाऊं, वैसे तो दोनों ग्राफ तुम लोग ने देख लिए हैं, ठीक है। अब ये देखो, देखा, व्हाट इज दिस प्राइस, ये ए पॉइंट था, ठीक है, ओके। ये ए पॉइंट में हमारा प्राइस P1 था, हमारी Demand क्या थी? हमारी Demand थी D1, ठीक है। अब क्या हुआ, अब प्राइस बढ़ा जिसके कारण Demand कम हुआ, तो इसे हमने क्या कहा? इसे हमने Contraction का, Contraction में अपवर्ड मूव कर रहा है। इसी तरीके से यहाँ देखो, यहाँ पर हमारा अगर देखेंगे प्राइस कम होने के कारण हमारे लिए क्या है, प्राइस कम होने के कारण हमारे लिए demand बढ़ रही है, then it is known as extension और यहाँ पर डाउनवर्ड मूविंग होता है। ठीक है, डन है। हेलो, जय हिंद, वालेकुम अस्सलाम, हेलो एवरीवन। भाई please like and share the video guys, आप सारे के सारे student please like and share the video. Okay, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, फिर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे। When there is a change in demand leading to a shift of demand curve to the right at the same price as before, the quantity demand will, यानी क्वेश्चन क्या किया गया है, क्वेश्चन ये किया गया है कि अगर demand में चेंज हो रहा है, यानी यहां पर देखो क्या कहा गया है, चेंज हो रहा है demand में, जिसके कारण demand Curve जो है वो राइट में शिफ्ट हो रहा है, लेकिन यहाँ पर कहा गया है सेम प्राइस होगा, यानी प्राइस में बच्चे बदलाव नहीं है। जैसे कि हमारा प्राइस P1 है, demand हमारी D1 है, demand बढ़कर D2 हो गई, यानी सेम प्राइस में अगर demand Curve राइटवर्ड शिफ्ट हो रहा है, सेम प्राइस में demand Curve राइटवर्ड शिफ्ट हो रहा है, तो आखिरकार ये क्या रिप्रेजेंट करता है कि demand जो है वो घट गई है, demand बढ़ गई है, demand सेम है या फिर demand कॉन्ट्रैक्ट कर गई है। बोलो, सामने लिखा हुआ है और आप इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दे सकते हो। लिखा है, बना दिया है, सेम प्राइस में हमारा Demand Curve ये थी, फिर सेम प्राइस में हमारी demand बढ़ गई और बढ़कर यहाँ पर आ गई, तो तुम देख रहे हो demand क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा इंक्रीज। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? Increase is the correct answer. अगर तुम यहाँ पर इसकी स्लाइड देखना चाहोगे तो तुम आसानी से देख सकते हो। ये देखो, प्राइस सेम है, Demand Curve राइट शिफ्ट हो रहा है, बाय क्वांटिटी 500 से बढ़कर क्या हो गई, 6। ठीक है, डन है, <clears throat> यस और नो?
ओके, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ध्यान से देखिएगा question, if the price of an inferior good falls, अगर एक इंफीरियर गुड का प्राइस गिरता है तो इसकी demand क्या हो जाएगी? बोलो भाई, अगर एक इंफीरियर गुड का प्राइस गिरता है तो इसकी demand क्या हो जाएगी? लास्ट क्लास याद करो, मैंने आपको बताया था इंफीरियर अगर एक व्यक्ति के लिए है तो दूसरे व्यक्ति के लिए वो नॉर्मल होगी, या दूसरे व्यक्ति के लिए नॉर्मल है तो हो सकता है वो किसी और के लिए इंफीरियर हो। तो नॉर्मल और इंफीरियर किस चीज पर डिपेंड करता है? नॉर्मल और इंफीरियर किस चीज के ऊपर डिपेंड करता है? इनकम के ऊपर डिपेंड करता है। तो याद रखिएगा, जब इंफीरियर गुड्स की बात आती है, अगर इंफीरियर गुड्स का प्राइस घटता है तो इसकी demand क्या हो जाएगी? इसकी demand जो है वो इंक्रीज कर जाएगी, यानी बढ़ जाएगी। देखो इंफीरियर और नॉर्मल, एक चीज याद रखना, इंफीरियर और नॉर्मल डिफरेंशिएट होता है on the basis of income. First thing is it is differentiated on the basis of income. Okay, second, दोनों में law of demand as it is apply होता है, उसमें कोई चेंज नहीं होता। देखो मतलब दो कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए इंफीरियर गुड के लिए। इनकम बढ़ने से demand कम हो और इनकम कम होने से demand बढ़े, यानी नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी होनी ज़रूरी है। और दूसरी बात याद रखना, प्राइस बढ़ने से demand जो है कम हो और प्राइस कम होने से demand क्या हो जाए, बढ़ जाए, यानी law of demand as it is apply होता है इंफीरियर गुड में। ऐसा नहीं है कि अगर इनकम demand यहाँ पर नेगेटिव है तो यहाँ पर law of demand नेगेटिव नहीं होगा। नो, law of demand यानी प्राइस बढ़ने से इंफीरियर गुड का demand घट जाती है, इनकम बढ़ने से यहाँ पर demand घटेगी। तो अगर हम इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की बात करते हैं, प्राइस इंफीरियर गुड का घटता है तो उसकी demand जो है वो बढ़ेगी। ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यहाँ बहुत बारीक सा डिफरेंस है गिफन और इंफीरियर गुड के बीच में, और सिर्फ यही डिफरेंस है। अगर यहाँ पर इंफीरियर की जगह गिफन लिखा होता, गिफन में नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी होती है, यानी गिफन में ये पॉइंट एज इट इज शामिल होता, बट बट क्या गिफिन में ये जो चीज़ है ना वो अप्लाई नहीं होती। गिफिन law of demand को नहीं मानता, यानी गिफिन अगर होता प्राइस बढ़ने से demand बढ़ती और प्राइस घटने से demand घटती, इनकम बढ़ने से demand घटती, ये दो कंडीशन अप्लाई होते हैं इन गिफिन। इन्फीरियर में ये और ये अप्लाई हो रहा है और यही डिफरेंस है बिटवीन इंफीरियर एंड गिफिन कि inferior follow law of demand while Giffen doesn't follow law of demand. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ए होगा। जितने स्टूडेंट्स ने ए आंसर दिया है एकदम सही और परफेक्ट आंसर दिया है, ठीक है, ओके ओके, बहुत बढ़िया। Sorry, next question, demand of commodity mainly depends on. एक कमोडिटी की demand आखिरकार किस चीज पर निर्भर होती है? Four options, purchasing will, purchasing power, tax policy, advertisement. Demand, एक कमोडिटी की demand किस चीज पर डिपेंड होती है? Demand, मांग किस चीज पर निर्भर होती है? मैंने आपको पढ़ाया था मांग और डिजायर। डिजायर मांग demand में कन्वर्ट होता है when desire is backed by purchasing power, यानी किसी चीज की इच्छा है और उसको खरीदने के लिए मेरी जेब में पैसा मौजूद है, इच्छा है और मेरी जेब में पैसा भी मौजूद है, then it is considered as demand. सिर्फ इच्छा है तो वो demand नहीं। Demand के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है आपकी परचेजिंग पावर, यानी क्या खरीदने की शक्ति है, that is known as demand. For example, मुझे बुर्ज खलीफा खरीदना है तो क्या बुर्ज खलीफा की demand हो गई? No, this is only desire जो मेरे हेड पे है। भाई बुर्ज खलीफा खरीदने के लिए मेरे पास उतनी जेब में पैसा नहीं है, वो demand में नहीं आया। मुझे एक एप्पल की वॉच खरीदनी है, that is considered as demand. Why? Because यहाँ डिजायर भी है, मुझे एप्पल की वॉच खरीदनी है, प्लस परचेजिंग पावर भी है, यानी मुझे उस एप्पल की वॉच को परचेज करने के लिए मेरे पास जेब में उतना पैसा मौजूद है, तो that is what demand means. समझ में आया? तो demand is different, desire is different. Desire demand में तब कन्वर्ट होगा जब उसमें परचेजिंग पावर ऐड होगी। तो demand एक कमोडिटी की सबसे ज़्यादा किस चीज़ पर डिपेंड करती है? आंसर आपको मिल गया है, that is purchasing power. Done है? हेलो आकाश अवस्थी, हेलो।
ओके, आगे बढ़े हम। ओके, चलो next is what, see an exceptional demand curve is one that move. ये तो आसानी से बता सकते हो। एक्सेप्शनल Demand Curve, मैं हमेशा Demand Curve को कैसे बनाती हूँ, मैं हमेशा Demand Curve को कैसे बनाती हूँ, ऐसे। एक एक्सेप्शनल Demand Curve क्या होगा, यहाँ प्राइस होता है, यहाँ क्वांटिटी Demand होता है। जितना ज़्यादा प्राइस उतना कम Demand. तो एक्सेप्शनल क्या, यानी प्राइस भी ज़्यादा हो Demand भी ज़्यादा हो। तो एक्सेप्शनल Demand Curve कैसे जाएगा, ऐसे लगा के देखो। फॉर एग्जाम्पल प्राइस P1 है, Demand D है, प्राइस P1 हुआ, Demand D1 हो गई, प्राइस P2 हुआ, Demand जो है वो D2 हो गई, यानी प्राइस बढ़ता गया और यहाँ पर Demand आपकी बढ़ती गई। तो ये एक्सेप्शनल हो गया। एक्सेप्शनल माने गिफेन, याद है Giffen good does not follow law of demand. Okay, तो exceptional demand curve is the one that move upwards to right, हमेशा याद रखिएगा। And normal demand curve that moves downward to right, यानी this is what, this is a normal demand curve जो अक्सर होता है। What is exceptional? Exceptional is this which is moving to upward, upward to the right, ठीक है, ओके। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? सारे के सारे स्टूडेंट को इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर मिल गया है। Of course upward to the right is the correct answer. ये एक तरीके का रिप्रेजेंटेशन मैंने दे रखा है, देख लो। It is an exceptional demand curve, one that moves upward to right. Okay, okay, चलो मूव करते हैं नेक्स्ट में। If two commodities are complement, then their cross price elasticity is a very easy question. Complementary goods क्या होते हैं दिमाग में सोच लो। वो दो प्रोडक्ट जो एक दूसरे के साथ में इस्तेमाल करे जाते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री इज वो दो प्रोडक्ट जो एक दूसरे के साथ में इस्तेमाल करे जाते हैं। For example bread butter, car petrol, ठीक है, प्रेशर कुकर सीटी, ठीक है, सब कॉम्प्लीमेंट्री है, यानी वो सारे प्रोडक्ट जो एक दूसरे के साथ में इस्तेमाल करे जाते हैं। अब यहाँ पर देखो, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ब्रेड और बटर का एग्जाम्पल देती हूँ। ब्रेड बटर, अब यहाँ पर ये, ये सोच के चलना कि हम बटर अपनी सिर्फ ब्रेड में लगा रहे हैं। अब तुम में से ये कोई ना कह देना कि मैम जाओ हम बटर ऐसे ही खा लेंगे, हमको ब्रेड नहीं चाहिए, या फिर कोई ये कह दे मैम हम तो बटर और भी चीज़ों में इस्तेमाल करते नहीं। Being other factors remain constant, ceteris paribus हर जगह अप्लाई होता है। ओके, तो चलो ब्रेड का प्राइस बढ़ा तो ब्रेड की डिमांड घट जाएगी, because law of demand यही कहता है। लोग ब्रेड कम खरीदते हैं और ब्रेड में ही लगाते हैं बटर, ब्रेड में ही क्या लगाते हैं, बटर, तो बटर की डिमांड क्या हो जाएगी, कम। अरे मेरे पास ब्रेड ही नहीं है तो मैं बटर क्यों लगाऊंगी। अप्लाइड that कि अभी हम ब्रेड सिर्फ बटर के लिए ही सोच रहे हैं और किसी और चीज़ के लिए नहीं, ठीक है। So there is what, price बढ़ने से डिमांड घटा। तो अगर दो कमोडिटीज कॉम्प्लीमेंट्री है जैसे कि ब्रेड बटर, तो इसकी क्रॉस प्राइस इलास्टिसिटी क्या है, इसकी क्रॉस प्राइस इलास्टिसिटी है नेगेटिव, यानी एक बढ़ा और दूसरा क्या हुआ, घटा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है गाइस, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है negative. Negative is the correct answer, it is not positive, ठीक है। अगर हम बात करते हैं नेगेटिव, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, ठीक है, डन है, ओके। तो कॉम्प्लीमेंट्री ऐसे याद रखना, दो एक साथ चल रहे हैं तो उनके बीच का जो क्रॉस प्राइस इलास्टिक है वो नेगेटिव होगा, साथ में चल रहे हैं तो नेगेटिव, ठीक है। ब्रेड बटर साथ में चल रहे हैं, नेगेटिव है। सब्स्टिट्यूट अलग अलग चल रहे थे तो पॉजिटिव है। तो पॉजिटिव हमेशा किस केस में होगा, सब्स्टिट्यूट्स के केस में होगा, और नेगेटिव हमेशा कॉम्प्लीमेंट्री के केस में। ओके डन, ओके चलो good. Next, see, a want becomes a demand only when it is backed by. Very easy question. अभी इतनी डिटेल में मैंने आपको समझाया और I know आप सब इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दे सकते हैं। एक वांट डिमांड कब बन जाता है? अभी जैसे मैंने बताया एक डिजायर डिमांड कैसे बन जाती है, अभी जस्ट मैंने आप लोगों को बताया। ध्यान से क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दो।
Okay, अब वांट, एक वांट demand कैसे बन जाता है? When it is backed by ability to purchase. खरीदने की क्षमता होनी चाहिए भाई, परचेजिंग पावर होनी चाहिए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? Ability to purchase. As simple as that. इसमें कुछ भी नहीं था। सॉरी, demand इन economics मैंने आपको बताया था ना, demand in economics means it is desire और you can say want plus purchasing power. Purchasing power is what? Purchasing power is ability to purchase. Okay, done, cool. Chalo next. <clears throat> Okay, next is when percentage change in demand is less than percentage change in price. Percentage change in demand is less than percentage change in price, यानी प्राइस में चेंज ज़्यादा है, demand में चेंज कम है। बताओ ये क्या होगा? Again is a very easy question, बहुत इजी क्वेश्चन है, आसानी से बता सकते हो, बहुत इजी क्वेश्चन है, आसानी से बता सकते हो। परसेंटेज चेंज इन demand जो है कमोडिटी की कम है, percentage change in price commodity की ज़्यादा है। बताओ किसके अंडर आता है? इजी, फर्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड था स्टूडेंट्स, फर्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड था। तो अगर हम इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की बात करते हैं तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारे लिए क्या है? इट इज इनइलास्टिक और you can say relatively inelastic, हमेशा लेस देन वन होता है, तो relatively inelastic is the correct answer. Relatively elastic में हमेशा वन से ज़्यादा होता है Elasticity of demand, और यहाँ पर demand में चेंज ज़्यादा होता है और प्राइस में चेंज कम होता है। ठीक है, ओके कूल। चलो ये यहाँ पर एक रिप्रेजेंटेशन है ग्राफ की, आप देख लो। अगर तुम देखोगे तो प्राइस में चेंज जो है वो आपके लिए ज़्यादा है और demand में चेंज क्या है, कम। यानी P1 P2 का डिस्टेंस ज़्यादा है C, और D1 D2 का डिस्टेंस, Q1 Q2 का डिस्टेंस क्या है, कम है। ओके, प्राइस में चेंज ज़्यादा है, demand में चेंज कम है। It is relatively inelastic demand. Necessities इसका हमेशा एक एग्जाम्पल होगा, वीट, राइस, मेडिसिन, सॉल्ट, ये सब इनइलास्टिक में आएगा। ठीक है, ओके Okay, next, elasticity expressed by the formula E greater than 1 less than infinity. देख लो भाई, यानी E 1 से तो बड़ा है लेकिन इन्फिनिटी से छोटा है। किसके अंदर आएगा भाई? देख लो, E 1 से बड़ा है, इन्फिनिटी से छोटा है। मान लो 3 हो गया, 5 हो गया, 10 हो गया, ये नंबर्स E ग्रेटर देन 1 हमेशा किसमें आएगा? चेक करो, elasticity of demand is equals to percentage change in demand upon percentage change in price. एक बात सोचो, ये वैल्यू 1 से बड़ी कब आएगी? जब ये ज्यादा होगा और ये कम होगा, है ना? अरे elasticity of demand greater than 1 कब आएगी? जब numerator is greater than denominator. भाई ऊपर बड़ा नंबर है, नीचे छोटा नंबर है, आंसर 2 आया यानी 1 से बड़ा आया। यानी यहाँ पर ये कंडीशन सेटिस्फाई होने के लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए? परसेंटेज चेंज इन demand ज्यादा और percentage change in demand price कम। अब तो बिल्कुल इजी है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? Of course it is relatively elastic. This is the correct answer. Perfectly elastic. यहाँ पर इनफाइनाइट होता है, यहाँ पर 1 से elasticity of demand is greater than 1, यहाँ elasticity of demand 0, यहाँ elasticity of demand is less than 1। Simple, सारे के सारे लिख दिए हैं, याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है रिलेटिवली इन इलास्टिक। ठीक है, ओके डन है। Okay, next is C. Demand curve has the demand given demand curve has four option. यहाँ पर given demand curve I think यहाँ पर नहीं है, अपलोड नहीं हो पाया। सी मैं ये पहले दिखा दे रही हूँ वो बाद में। ये है demand एक्चुअली जो दिया हुआ है, ठीक है, ये है कर्व जो दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है इस demand Curve में स्लोप कैसी है और इलास्टिसिटी कैसी है। दो क्वेश्चन यहाँ पूछे गए हैं। पूछा गया है ये जो demand Curve है इसमें स्लोप कैसी है और इसमें इलास्टिसिटी कैसी है। स्लोप कैसी है, इलास्टिसिटी कैसी है, पूछा गया है। हाँ जी, ओके। सी इलास्टिसिटी तो इनफाइनाइट है, समझ ही गए होंगे।
क्यों? क्योंकि देखो पैरेलल लाइन से रिप्रेजेंट है, Demand में बहुत ज़्यादा चेंज है, प्राइस में बिल्कुल माइनस से चेंज है। स्लोप क्या है? जीरो। अरे कोई स्लोप तो है नहीं, सीधा पैरेलल जा रहा है, तो there is no slope and infinite elasticity. चलो क्वेश्चन पे बैक करते हैं। तो वो जो Demand Curve है उसमें क्या है? उसमें है जीरो स्लोप और इनफाइनाइट इलास्टिसिटी। ये क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और ग्राफ कैसा दिया गया था आपका? ग्राफ जो है वो ऐसे दिया हुआ था, ये था पी और ये था डी, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर स्लोप क्या है? Slope is zero and elasticity is infinite. Okay, cool. Next, in the following curve elasticity of demand is equal to, again curve is in this, ये है। चलो बताओ इसमें elasticity of demand किसके बराबर होगी? सी, ध्यान से, elasticity of demand किसके बराबर है? बहुत ध्यान से देख लो। क्वेश्चन क्या है? ये जो कर्व आपके सामने बार बार शो हो रहा है, इसमें इलास्टिसिटी किसके बराबर है? अरे बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं है। देखो मैं यहाँ पर तुम्हें बना के दिखा देती हूँ। क्वेश्चन ऐसे था, Demand है, ये है price, P one, D one, D two, P two, यहाँ है, यहाँ है। बताओ इसमें इलास्टिसिटी किसके बराबर है? अब कैसे देखोगे भाई? प्राइस में चेंज ज़्यादा है, Demand में चेंज कम है। परसेंटेज चेंज इन प्राइस ज़्यादा है, परसेंटेज चेंज इन Demand कम है, then it is known as relatively inelastic demand, as simple as that. ठीक है, यहाँ पर देखो क्यों है inelastic, why? P one P two का डिस्टेंस ज़्यादा है और डी वन डी टू का डिस्टेंस कम है, यानी चेंज इन प्राइस ज़्यादा है, चेंज इन Demand कम है, और ये हमेशा रिलेटिवली इनइलास्टिक Demand में होता है। परफेक्टली इलास्टिक और परफेक्टली इनइलास्टिक Demand जो है, यहाँ पर हमेशा एक हॉरिजॉन्टल लाइन होगा और यहाँ पर हमेशा एक वर्टिकल लाइन होगा, तो ये दोनों तो बिल्कुल नहीं हो सकते। Cool, okay, moving to next question. See, when the demand of the commodity decreases due to the change in the climate, see बहुत इंपॉर्टेंट है, demand of a commodity decreases due to change in climate, then the demand curve will shift or move.
बहुत इजी है, बता सकते हो ये, क्योंकि मैंने इतनी बार आप सबको बता दिया है कि आप इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दे सकते हो। मैंने क्या बताया था, अगर प्राइस की वजह से demand चेंज हो रही है then the demand curve will always move upward and downward. यानी ये दोनों कंडीशन तब वैलिड है जब प्राइस का असर पड़ेगा demand. ये दोनों कंडीशन कब वैलिड है? जब प्राइस का असर पड़ेगा demand में। कूल। अपवर्ड और लेफ्टवर्ड, सॉरी राइटवर्ड और लेफ्टवर्ड कब होगा? जब प्राइस के अलावा और फैक्टर्स का असर पड़ रहा है, climate, fashion, taste, preference, income, इन सब की वजह से demand का या तो राइटवर्ड शिफ्ट होगा या फिर लेफ्टवर्ड। अगर हम इंक्रीज कर रहे हैं, demand of a commodity decrease, sorry decrease पूछा जा रहा है, डिक्रीज है ना, तो then it is move, then it move to leftward. भाई डिक्रीज है तो लेफ्टवर्ड, इंक्रीज है तो राइटवर्ड। ठीक है, अब यहाँ पर तुम देख लोगे तो ये है आपके लिए इसका ग्राफ सी। 400 से 500, 500 से 400 हो रहा है, सॉरी देखो लेफ्टवर्ड जा रहा है, 500 से 400 हो रहा है, तो demand Curve क्या हो रहा है, लेफ्टवर्ड मूव कर रहा है। ठीक है, okay okay next, if elasticity of demand is 3 then it comes under. बहुत इजी क्वेश्चन है, अब तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, अभी जस्ट आपने ऐसे ही क्वेश्चन का आंसर दिया है, elasticity of demand 3 के बराबर है तो ये किसके अंदर आएगा, अब तो मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है। Elasticity of demand is 3 then it comes under, okay 3 है, 1 से बड़ी है, रिलेटिवली इलास्टिक। भाई यहाँ पर मैं फिर से लिख देती हूँ, perfectly elastic infinite, perfectly inelastic 0। In this elasticity is always greater than 1, in this elasticity of demand is always less than 1. Cool? Okay, chalo. Moving to next question. If elasticity of demand is 1 then it comes under. बहुत easy है, 1 के बराबर किसके अंदर आएगा, 1 के बराबर किसके अंडर आएगा? चलो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दो। 1 के बराबर है किसके अंडर आएगा?
बोलो। तो भाई अगर वन के बराबर है तो ये किसके अंदर आएगा? यूनिटरी इलास्टिक Demand के अंदर। सिंपल यूनिट मीन्स वन, ठीक है। <clears throat> तो अगर मांग की लोच एक के बराबर है तो ये एकात्मक लोचदार मांग है। एकदम शुद्ध हिंदी बोली है मैंने। ओके, चलो next, necessities of goods comes under which situation? Easy है, फर्स्ट में ही आंसर दिया था। नेसेसिटीज ऑफ गुड्स किसके अंदर आता है? नेसेसिटीज, नमक, नमक का प्राइस पचास परसेंट बढ़ गया तो नमक की Demand क्या पचास प्रतिशत गिरेगी? यस और no? If salt price increases by fifty percent तो क्या उसकी Demand पचास प्रतिशत गिर जाएगी? नो, Demand गिरेगी बट कम गिरेगी। यानी नेसेसिटीज में प्राइस में चेंज ज़्यादा, Demand में चेंज कम, relatively inelastic, very easy. Okay <clears throat> okay, next question. In case of an inferior good the income elasticity of demand is. Inferior good के केस में अभी जस्ट मैंने आपको बताया इंफीरियर गुड का मतलब, इंफीरियर गुड में दो चीज सेटिस्फाई होती है। इनकम इलास्टिसिटी किसके बराबर है इंफीरियर में? हाँ जी, इंफीरियर में इनकम इलास्टिसिटी किसके बराबर है? ओके, तो इंफीरियर में इनकम इलास्टिसिटी है किसके बराबर? नेगेटिव। इनकम बढ़ने से Demand कम होगी और इनकम कम होने से Demand बढ़ जाएगी। जब किसी वस्तु में ऐसा हो कि अगर एक कंज्यूमर की इनकम बढ़ने से Demand कम होती है और अगर एक कंज्यूमर की इनकम कम होने से Demand बढ़ जाती है, then it is known as inferior good. Inferior good में हमेशा नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी होती है, याद रखिएगा। Next question is elasticity of demand का फॉर्मूला क्या है? What is elasticity of demand? Elasticity of demand का फॉर्मूला क्या है? दस बार सेम क्वेश्चन एक्सप्लेनेशन में लिखती रही हूँ। It is percentage change in demand upon percentage change in price. सीधा सीधा क्वेश्चन है। Elasticity is equals to percentage change in demand upon या divided by percentage change in price. Okay, next, Nineteenth, last second question, if a good has negative income elasticity and positive price elasticity then it is a, अभी जस्ट बताया, बताया ना तुम लोगों को, नेगेटिव इनकम इलास्टिसिटी और पॉजिटिव प्राइस इलास्टिसिटी है, अभी जस्ट बताया। दो गुड थे, इंफीरियर और Giffen. Inferior follow law of demand, Giffen doesn't follow law of demand, माने प्राइस बढ़ने से demand बढ़ता है, पॉजिटिव प्राइस इलास्टिसिटी। और नेगेटिव इनकम यानी इनकम बढ़ने से demand कम हो जाए और इनकम कम होने से demand बढ़ जाए, ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई अगर होती हैं तो वो हमेशा गिफिन गुड कहलाएगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? गिफिन गुड, यानी ए इसका करेक्ट आंसर। ठीक है, last question, a demand curve will not shift. Very easy question, again the same question with some different language. Last question of the session. See, a demand curve will not shift. By demand curve कब shift नहीं होगा। Easy है भाई। भाई देखो, जब इनकम बदलेगी तो yes it will shift. Price of substitute में शिफ्ट होगा, एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर में भी शिफ्ट होगा, ठीक है। प्राइस ऑफ कमोडिटी चेंज हुआ, यहाँ शिफ्ट नहीं होगा, यहाँ क्या होगा, मूवमेंट्स होंगी। और मूवमेंट्स दो तरीके में डिफाइन होंगी, एक होगा Extension और एक होगा Contraction. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है प्राइस। ठीक है, अगर तुम यहाँ देखोगे तो सी दिस ग्राफ, यहाँ प्राइस बदल रहा है जिसके कारण demand चेंज हो रही है। ये ओरिजिनल था, ये नए हैं। Demand Curve कहाँ शिफ्ट हो रहा है, लेफ्टवर्ड राइटवर्ड तो जा नहीं रहा है, उसी के अलोंग मूव कर रहा है, या तो अपवर्ड या फिर down. Okay, चलो, thank you so much everyone. ये था आज का सेशन आप सबके लिए। उम्मीद करती हूँ कि मैंने जितने क्वेश्चंस आप सबको समझाए वो अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे आप सबको। And thank you so much everyone for joining this session. अगर आपको सेशन पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर से करेगा। Thank you so much, till then take care, bye bye everyone, keep imbibing.
Keep imbibing. We believe in you.